This channel does not promote or promotion any illegal activities. All content provided by this channel is meant only for educational purpose only.
Hello दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं साउथ की सुपरस्टार कार्ति की करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है सरदार। तो दोस्तों, अगर आप भी कार्ति की फ़ैन हो और अगर आप sardar movie को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को budget and box office collection को जानना चाहते हो तो इस video में अंत तक जरूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। सर, सर, सरदार अनुवादित की चीख 2022 की भारतीय तमिल भाषा की जासूसी एक्शन थ्रिलर फिल्म है जो पीएस की मिथरान के द्वारा लिखित और निर्देशित है। आर एस की लक्ष्मण कुमार के द्वारा उनकी प्रोडक्शन बैनर की प्रिंस पिक्चर्स के तहत निर्मित है। फिल्म में कार्ति दोहरी भूमिका में साथ ही राशि खन्ना, राजिशा विजयन, चंकी पांडे, लैला तृतीय की मुनि संकांत, अविनाश योगी सेतु और बालाजी की शक्तिवेल भी प्रमुख की भूमिका में हैं। संगीत जीवी प्रकाश कुमार की द्वारा रचा गया था। छायांकन जार्सी की विलियम्स की द्वारा किया गया था और रूबिन की द्वारा निष्पादन किया गया था। यह फिल्म हिंदी फिल्म अभिनेता चंकी पांडे की पहली फिल्म और लैला की तमिल सिनेमा में वापसी का प्रस्ताव है। और मुख्य फोटोग्राफी अप्रैल 2021 में शुरू हुई और चेन्नई, मुंबई, मैसूर की अजरबैजान और जॉर्जिया की स्थानों में सरदार को दिवाली सप्ताह से पहले ही 21 अक्टूबर 2022 को नाटकीय रूप से रिलीज किया गया था, जिसे समीक्षकों और दर्शकों के अत्यधिक की सकारात्मक की समीक्षा मिली और समीक्षाओं और व्यावसायिक रूप से सफल रही। सरदार ने दुनिया भर में दस से तीन पचास करोड़ यूएस की तेरह मिलियन से अधिक की कमाई की। यह 2022 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली तमिल फिल्मों से एक है। फिल्म को मुख्य कलाकारों के साथ एक सीक्वल की विकसित किया जा रहा है। इंस्पेक्टर विजय प्रकाश अपनी ही प्रतिष्ठा बनाने के लिए जुनूनी है, जो उनके फरार पिता की चंद्र बोस की पूर्व जासूस, जिन्हें बत्तीस साल पहले ही राष्ट्रीय गच्छार करार दिया गया था, के कारण धूमिल हो गई थी, जिसकी परिणामस्वरूप विजय को छोड़कर उनके पूरे परिवार ने शर्म के कारण आत्महत्या कर ली। अपमान एक ही उदार पुलिस की अधिकारी की पवाडासामी को लुभाने की बहुत कोशिश करते हैं।
शालिनी शालिनी अदालत में सामाजिक कार्यकर्ता समीरा थॉमस का प्रतिनिधित्व करती है, जो पूर्व एनएसए की एक निजी जल पैकेजिंग कंपनी के द्वारा संचालित की परियोजना वन की इंडिया वन पाइपलाइन के खिलाफ याचिका दायर कर रही है। अधिकारी महाराज राठौर इस परियोजना से पूरे भारत में पीने योग्य पानी की आपूर्ति को एकीकृत और नियंत्रित करने की उम्मीद है। अदालत ने उनकी याचिका स्वीकार करने से इनकार कर दिया, जबकि समीरा को व्हील चेयर पर बैठे विक्टर के विक्टर से मिलने का मौका मिलता है, जो उसकी उद्देश्य को साझा करता है। समीरा राजाजी भवन में एक विरोध प्रदर्शन का आयोजन करती है, जबकि विजय को पता चलता है कि उन्नीस सौ अस्सी की दशक की रॉ एजेंटों के बारे में जानकारी वाली एक उच्च की वर्गीकृत फ़ाइल राजाजी भवन से चोरी हो गई। यह सोचते हुए कि समीरा ने फ़ाइल को चुरा ली है, विजय उसके घर जाता है और पिता के उसका बेटा तिमोथी उर्फ़ टिमी अकेले बेकरी से ऑर्डर ले रहा है। विजय टिमी को समीरा को ढूँढने के लिए जाता है, जिसका पता बेकरी में पता चलता है कि लेकिन उसे पता चलता है कि उसे गुमराह किया गया था क्योंकि समीरा ने अपनी स्मार्ट वॉच बेकरी को कूड़ेदान में फेंक दी थी। विजय समीरा की परिचित डा की कुप्पुसामी से मिलता है, जिससे उसे पता चलता है कि समीरा गलत इरादे नहीं पाल रही थी और टीमी को सारकॉइडोसिस का पता चला है कि पुलिस को समीरा की लाश मिली और उसकी मौत को आत्महत्या माना गया और फ़ाइल चुराने के लिए उसे राष्ट्रीय गद्दार घोषित किया गया और संदेह है कि उसने इसे बेच दिया है। विजय पर इस विश्वास करने से इनकार कर देता है और अपनी जाँच जारी रखते है और मानता है कि समीरा का अपहरण कर लिया गया था और उसे क्लोरीनीकरण टैंक में डुबो की दिया गया था, क्योंकि उसने सरदार के बारे में बताने से इनकार कर दिया था। विजय टिमी को एक पत्र पोस्ट करने में मदद करता है और समीरा की लैपटॉप तक पहुँचता है, जिसमें उसका एक video मिलता है, जिसमें वह समझाती है कि निजी कंपनियों के द्वारा बेचे जाने वाले प्लास्टिक की बोतलों में पानी सूरज की रोशनी के संपर्क में आने के कारण जहरीला पानी पैदा करता है और वन इंडिया वन पाइपलाइन के पीछे का इरादा अधिकारी की स्थापित करना है। भारत में जल आपूर्ति विजय और शालिनी को पता चलता है कि समीरा को अगले ही दिन एक रेलवे प्लेटफार्म पर एजेंट की करामपामपूची से मिलना है।
जिसने उसे राजाजी भवन में गुप्त स्थान के बारे में बताया और उसे वहां तक पहुंचने के लिए एक चाबी दी थी। वे मंच पर जाती है और एजेंट को ढूंढते हैं जो सृष्टि की गलत व्याख्या करके भागने की कोशिश करता है, लेकिन विजय उसका पीछा करता है। हालांकि एक ही अज्ञात व्यक्ति अंत उसे एक दुर्घटना में मार डालता है। विजय अपना सामान सुरक्षित करते हैं और एक ही पता ढूंढता है कि जिस पर टीमी ने अपनी मृत्यु से पहले समीरा के निर्देशानुसार के पत्र पोस्ट किया था। यह पत्र बांग्लादेश की चटगांव की जेल में पहुंचता है, जहां एक ही रहस्यमय बुजुर्ग व्यक्ति को खो रहा गया है, जिसे बत्तीस साल पहले ही बांग्लादेश के तट रक्षक ने बंदी बना लिया था और उसकी पहचान अज्ञात कोड रेड नामक पत्र के माध्यम से एक कोड की व्याख्या करने पर जेल प्रहरी से संपर्क करते हैं कि हैजिजेंस रा को एहसास हो गया कि सरदार बांग्लादेश में है। रा के प्रमुख चंद्र मोहन बांग्लादेश जाते हैं और जेल के गुंडों से पत्र को सरदार से छिपाकर रखने का अनुरोध करते हैं। राठौड़ को यह समझाया आ गया है और उन्होंने एनआईए से संपर्क किया कि और उन्हें निर्देश किया कि सरदार को जेल के वार्डन के द्वारा मार दिया जाए। हालांकि एक जेल प्रहरी ने सरदार को उस पत्र के बारे में बता दिया कि जिसकी परिणामस्वरूप वह जेल से भाग गया। विजय एक खंडहर को हो चुके पेट्रोल बंक पर पहुंचता है, जिसके बारे में वह करामूची के सामान के माध्यम से समझाता है और एक गुप्त सुरंग की ढूंढता है जो उसे एक फाइल तक ले जाती है। एक हत्यारा फाइल को पुनः प्राप्त करने के इरादे से विजय पर हमला करता है, लेकिन वह हत्यारे को हराने में सफल हो जाता है और फाइल को सुरक्षित कर लेता है। विजय और शालिनी फाइल देखते हैं और सरदार की कहानी के बारे में सीखते हैं। उन्नीस सौ पचासी में चंद्र बोस, जो एक किराया एजेंट है जिन्हें सरदार कहा जाता था, कि अपने संयुक्त परिवार के साथ रहकर नाटक करती थी। उसकी चचेरी बहन इंद्रानी उस पर क्रश रखती है और उसकी वयस्कता को समझ और उसकी समझौता के लिए ही छिपाकर व्यवसाय की समझाती है, लेकिन उसके लिए छिपाकर रखने का फैसला करती है। उसे शादी कर लेती है। सीमा पर एक झील के प्रदूषित होने के बाद सरदार को उसके ही परीक्षक राठौड़ और एजेंट विक्टर के द्वारा भारत पाकिस्तान सीमा पर पाकिस्तान सेना के एक शिविर में घुसपैठ करके प्रतिद्वंदी की साजिश की व्याख्या करने के मिशन पर सौंपा गए सरदार एक विस्फोट के कारण घायल होने के कारण खुद को स्थानीय निवासी बताता है और सेना के अधिकारी उसे इलाज के लिए शिविर में ले जाते हैं, जहां वह अधिकारियों को हरा देता है और खुद को उनमें से एक के रूप में बदल देता है। वह एक तस्वीर और चीनी भाषा में लिखी फाइल की एक टाइप लिखित प्रति के साथ शिविर से भाग जाता है। सरदार की मुलाकात कॉकरोच नाम की एक एजेंट से होती है, जिसे चीन वन इंडिया वन पाइपलाइन के माध्यम से भारत में पानी आपूर्ति को नियंत्रित करने की साजिश रचता है और अपनी साजिश के तहत पाकिस्तान के माध्यम से पानी को जहरीला बना देता है और लोगों को पैकेज्ड पानी खरीदने और पाइपलाइन परियोजना को स्वीकार करने के लिए प्रेरित करता है। सरदार ने समझाया कि लॉफिंग ब्रदर नाम का एक व्यक्ति चीन को उनकी मिशन में मदद कर रहा है। राठौर और विक्टर ने लॉफिंग की ब्रदर का पता लगाने के लिए सरदार को तैनात किया, जबकि सरदार और इंदिरा का एक बेटा विजय है और सरदार को पता चलता है कि राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार पीके अब्राहम लॉफिंग ब्रदर है और राठौर को सूचित करते हैं कि अब्राहम को ख़त्म करने और गछार के रूप में ब्रांडेड होने की होने की पेशकश करते हैं, जब तक कि राठौड़ अब्राहम के इरादों को साबित नहीं कर देता। लालच में डूबा राठौड़ अब्राहम को ख़त्म करने के लिए सहमत हो जाता है और सरदार को स्थायी के रूप से गछार करना देने के और पैसे के लिए चीन को उसके मिशन में शामिल करने की साजिश रचता है। सरदार ने इब्राहिम की अपहरण किया और उसकी हत्या कर दी। एक फ़ोन कॉल पर सरदार ने राठौर से अपने ही पिता को सच्चाई बताने की अनुरोध किया, क्योंकि राठौर एक गछार के पिता के रूप में बुलाए जाने को सहन नहीं कर सके। सरदार ने जानबूझकर अपने कई पासपोर्ट उजागर करके खुद को बांग्लादेश तटरक्षक के द्वारा गिरफ्तार कर लिया है। इस बीच राठौर ने चीन के इरादों को साबित करने वाली सभी सबूतों को नष्ट कर दिया और अपने पद से इस्तीफा देकर सरदार के परिवार उनकी अनुरोध को अनुसार की सूचित नहीं किया। परिवार जाहिर तौर पर इन दोनों को एक गछार को आश्रय देने के लिए शर्मिंदा है। विजय को छोड़कर खुद को फांसी लगा लेता है, जबकि राठौर अपने प्रोजेक्ट चीन के साथ हाथ मिलाता है। वन इंडिया वन पाइपलाइन की कार्यवाहना के लिए ही वन इंडिया पाइपलाइन की कार्यान्वयन की को समझाता है और क्रोधित हो जाता है कि पवाडा सामी की सरदार को लालच देने के लिए विजय को पकड़ने में रा की मदद करके अपनी कार्यों को पालन करता है, जबकि शालिनी विक्टर के पास जाती है जो टीमी को आश्रय दे रहा है। चंद्र मोहन ने विक्टर और टीमी को सुरक्षित रखने और मुख्यालय में लाने के आदेश दिया और उनकी आदेशों को लागू किया गया कि हालाँकि उन्हें पता चलता है कि सरदार ने खुद को विक्टर के रूप में प्रच्छन्न किया था, जबकि शालिनी ने विक्टर को मृत पाया और एक हथियारों को अलमारी में बांधा हुआ पाया। सरदार अन्य एजेंटों को हरा देता है और अपनी उंगलियों को निशान के माध्यम से तिजोरी तक पहुँचने के लिए एक एजेंट की उंगली काटकर टीमी के साथ तिजोरी में घुसपैठ करता है। रा एजेंट सरदार को पकड़ने का असफल प्रयास करती है, जबकि सरदार का महाराज से टकराव होता है, जो बताता है कि उसने सरदार को पूरे परिवार को गला घोंटकर मार डाला, क्योंकि इंदिरा ने इब्राहिम को ख़त्म करने के बारे में बातचीत सुन ली थी। रेडिया ने फिक्र फ्रीक्वेंसी तक पहुंचकर सरदार के पिता को सच्चाई बताने की कोशिश की। बाद में उसने इसे हत्या का आत्महत्या के रूप में दे दिया और विजय को गछार का बेटा होने का सामाजिक कलंक झेलने के लिए छोड़ दिया। विजय यह सुनता है और क्रोधित हो जाता है कि सरदार सोडियम से भरा एक ट्रक लेता है और जल संयंत्र में पाइपलाइनों को विस्फोट करने के इरादे से टीमी के साथ भाग जाता है। सरदार की योजना को समझाते हुए राठौर उसे रोकने के लिए जल के संयंत्र की ओर जाते हैं और सरदार को मारने के लिए गार्डों को तैनात करता है, लेकिन सरदार उन्हें हरा देता है और ट्रक के साथ संयंत्र में घुस जाता है और टीमी को विस्फोट से बचने के लिए संयंत्र से बाहर जाने के लिए कहता है। विजय प्लाट पहुँचता है और टीमी से सरदार की योजना का पता चल लगाता है कि और उसे सफलतापूर्वक आयोजित करने में मदद करता है। सरदार सोडियम के ट्रक में पानी में फेंक देता है और सफलतापूर्वक की पाइपलाइनों को नष्ट कर देता है और राठौर को मार डालता है और अंत विजय से मिलता है जो उसके गुणों को उजागर करने का इरादा रखता है। लेकिन सरदार रुक जाता है क्योंकि अगर राठौर की साजिशों का पर्दाफाश हो जाता तो जनता सरकार पर अपना भरोसा खो देगी और चली जाएगी। निर्दोष साबित हुई कि समीरा वन इंडिया वन पाइपलाइन को रद्द कर दिया गया, जबकि सरदार को ज़िंदा न पकड़ जाने के कारण विजय को पुलिस बल से निलंबित कर दिया गया। चंद्रमोहन ने विजय को बताया कि वह वही था जिसने पुलिस बल से उसके निलंबित की साजिश रची थी और विजय की विजय को रा में एजेंट के रूप में भर्ती किया था और उसे आगेट को नाम देकर कंबोडिया में एक मिशन पर नियुक्त किया था।
और अक्टूबर 2020 में सूत्रों ने दावा किया कि कार्ति को पीएस की मित्रन के द्वारा निर्देशित नई फ़िल्म में अभिनय करने की सूचना है, जिन्होंने विशाल की इरुम्बु थुराई 2018 और सिंह कार्तिकेयन की हीरो 2019 का निर्देशन किया था। फ़िल्म की आधिकारिक घोषणा चौदह नवंबर 2020 को दिवाली पर क्रोप्रिंस पिक्चर्स में पूजा के अवसर पर की गई। अप्रैल 2021 में राशि खन्ना को कार्तिक के साथ अभिनय करने के लिए मुख्य अभिनेत्री के रूप में घोषित किया गया था। साथ ही सिमरन को फ़िल्म में एक सामाजिक कार्यकर्ता की भूमिका निभाने के लिए हिलाने की भूमिका निभाने के लिए साइन किया गया था। निर्माताओं ने घोषणा चंकी पांडे को फ़िल्म में प्रतिद्वंदी के रूप में लिया गया, जो तमिल सिनेमा में उनकी पहली फ़िल्म है। मई में राजिशा की विजयन को दूसरी मुख्य अभिनेत्री के रूप में घोषित किया गया। मार्च में सिमरन ने अपने बैठने के शेड्यूल की टकराव के कारण इस परियोजना को छोड़ दिया कि इसके बजाय अभिनेत्री लैला ने उसी महीने इस परियोजना पर हस्ताक्षर किए कि सोलह साल की ब्रेक के बाद वह सिनेमा उद्योग में वापसी कर रही है। फिर पहले दिन की शूटिंग 26 अप्रैल 2021 को शुरू की गई। उन्नीस महामारी की दूसरी लहर के कारण चेन्नई में दो दिन की शूटिंग के बाद 29 अप्रैल 2021 को शूटिंग रोक दी गई। शूटिंग 9 जनवरी 2022 को फिर से शुरू। निर्माताओं ने 2 अक्टूबर का सेट बनाया। इस बीच सेट पर फ़िल्म की प्रमुख हिस्से को शूट करने की योजना बनाई। राशि खन्ना 5 फरवरी 2022 की सेट पर शामिल होगी और दूसरा शेड्यूल 19 मार्च 2022 को शुरू होगा। उनके हिस्से को 12 दिनों तक चेन्नई, मुंबई और मैसूर में फिल्माया गया। चंकी पांडे की आधिकारिक हिस्सों संसद के भवन की अजरबैजान और जॉर्जिया में फिल्माई गई थी। अब तक की निर्माताओं ने सेट के लिए चार करोड़ से अधिक खर्च किए हैं। सरदार को 21 अक्टूबर 2022 को दिवाली की पूर्व संध्या पर शिव कार्तिकेयन के राजकुमार के साथ रिलीज़ किया गया था, जिसकी आधिकारिक घोषणा कार्तिक के जन्मदिन पर की गई कि तमिलनाडु के क्षेत्र के लिए फ़िल्म की वितरण अधिकार रेड के जाइंट मूवीज़ के द्वारा हासिल किए गए थे। तेलुगु कर्नाटक क्षेत्र के वितरण अधिकार एवी मीडिया की कंसल्टेंट्स के द्वारा हासिल किए गए। फ़िल्म की नाटक पक्षधर स्ट्रीमिंग अधिकार आहा के द्वारा खरीदे गए थे। फ़िल्म की सैटेलाइट अधिकार शूटिंग से पहले ही तेलंगाना की टीवी को बेचे गए थे। 18 नवंबर 2022 को स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म पर फ़िल्म का डिजिटल प्रीमियर हुआ। सरदार को आलोचकों से अत्यधिक की सकारात्मक समीक्षा मिली। द इंडियन एक्सप्रेस की शोभा गुप्ता ने द इंडियन एक्सप्रेस की किरुभाकर की पुरुषोत्तम ने पैंतीस पाँच की स्टार दिए और लिखा कि हालाँकि जिस गति से फिल्म में चीज़ें आगे बढ़ती है, आप उन कमियों को भूल जाते हैं और माफ़ कर देती हैं। पिंक विला की तन्मय शर्मा ने फिल्म की रेटिंग पैंतीस पाँच दी और लिखा, कुल मिलाकर कि सरदार निश्चित के रूप से इस त्यौहार सीजन में हिट है और कुछ ऐसा जिसे हर दर्शकों बड़े पर्दे पर देखना पसंद करेगा। सिनेमा एक्सप्रेस की अविनाश रामचंद्रन ने पाँच में से पैंतीस स्टार रेटिंग दी और लिखा कि हमें एक प्रकार की फ्रेंचाइजी का वादा करने का मिथुन की प्रवृत्ति ज्ञात है और सरदार के साथ उन्होंने निश्चित के रूप से उस वादे को पूरा करने की क्षमता वाली एक फिल्म दी है। एम इस फिल्म को पैंतीस रेटिंग दी और लिखा, सरदार एक की सॉलिड जासूसी फिल्म है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं कुछ कम नहीं। फर्स्ट पोस्ट की प्रियंका सुंदर फिल्म को पाँच में से तीन रेटिंग दी और लिखा, एक जासूसी फिल्म अगर वर्तमान में सेट है तो उसे स्टाइलिश, शार्प और स्किल होना चाहिए। चूँकि सरदार आंशिक रूप से अस्सी के दशक पर आधारित है, इसलिए फिल्म में स्टंट अधिक क्रूर है और शारीरिक रूप से अंतरंग। द हिंदू के श्रीवास्तव एस ने लिखा कि कार्ति का इस सामान्य और संदेश भारी थ्रिलर में मनोरंजक की इंडिया टुडे के जानकी ने पाँच में से पच्चीस स्टार की रेटिंग दी और इसे एक मजबूत मूल विचार के साथ एक ठोस फिल्म कहा, यह वह कुछ चूक के साथ फिल्म देखने की लायक बनती है। बिहाइंड वुड्स के लिए एक आलोचक फिल्म को पाँच में से तीन रेटिंग दी और लिखा कि कार्ति ने एक और हिट फिल्म के साथ साबित कर दिया कि वह बॉक्स ऑफिस पर एक भरोसेमंद स्टार है जो आपके त्यौहार की जंत को पूरा कर देगा। द न्यूज मिनट की सौम्या राजेंद्रन ने पंद्रह पाँच स्टार की रेटिंग दी और लिखा, फिल्म समय अवधि में चल रही है, एक देश से दूसरे देश में स्थानांतरित होती है और हमारे दिमाग में जानकारी के लिए ही जानकारी के डालने की अपनी महत्वाकांक्षा से कभी नहीं थकी थी। सत्ताईस अक्टूबर 2022 को आयोजित फिल्म की सफलता बैठक में प्रोडक्शन हाउस की द्वारा ही फिल्म के सीक्वल की आधिकारिक घोषणा की गई। इसे अस्थायी के रूप से सरदार ने नाम दिया था कि कार्तिक के लिए ही एक दूसरे की द की एक की और कार्तिक की जन्म कार्तिक शिव कुमार का जन्म 25 मई उन्नीस सौ सतहत्तर को मद्रास, अब चेन्नई, तमिलनाडु की भारत में हुआ था। उन्होंने अपनी प्रारंभिक और माध्यमिक स्कूल शिक्षा सेंट के बाला भवन और सेंट बेंडे की Anglo Indian higher secondary school Chennai से पूरी की। उन्होंने क्रिश्चियन इंजीनियरिंग कॉलेज चेन्नई की मैकेनिकल इंजीनियरिंग में स्नातक की डिग्री प्राप्त की। स्नातक की। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं साउथ की सुपरस्टार कार्तिक की करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है सरदार। तो दोस्तों, अगर आप भी कार्तिक की फ़ैन हो और अगर आप Sardar movie को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को budget and box office collection को जानना चाहते हो तो इस video में अंत तक जरूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। सर, सर, सरदार अनुवादित की चीख 2022 की भारतीय तमिल भाषा की जासूसी एक्शन थ्रिलर फिल्म है जो पीएस की मिथरान के द्वारा लिखित और निर्देशित है। आर एस की लक्ष्मण कुमार के द्वारा उनकी प्रोडक्शन बैनर की प्रिंस पिक्चर्स के तहत निर्मित है। फिल्म में कार्ति दोहरी भूमिका में साथ ही राशि खन्ना, राजिशा विजयन, चंकी पांडे, लैला तृतीय की मुनि संकात, अविनाश योगी सेतु और बालाजी की शक्तिवेल भी प्रमुख की भूमिका में है। संगीत जीवी प्रकाश कुमार की द्वारा रचा गया था। छायांकन जार्सी की विलियम्स की द्वारा किया गया था और रूबिन की द्वारा निष्पादन किया गया था। यह फिल्म हिंदी फिल्म अभिनेता चंकी पांडे की पहली फिल्म और लैला की तमिल सिनेमा में वापसी का प्रस्ताव है। और मुख्य फोटोग्राफी अप्रैल 2021 में शुरू हुई और चेन्नई, मुंबई, मैसूर की अजरबैजान और जॉर्जिया की स्थानों में सरदार को दिवाली सप्ताह से पहले ही 21 अक्टूबर 2022 को नाटकीय रूप से रिलीज किया गया था, जिसे समीक्षकों और दर्शकों के अत्यधिक सकारात्मक समीक्षा मिली और समीक्षाओं और व्यावसायिक रूप से सफल रही। सरदार ने दुनिया भर में दस से तीन पचास करोड़ यूएस की तेरह मिलियन से अधिक की कमाई की। यह 2022 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली तमिल फिल्मों से एक है। फिल्म को मुख्य कलाकारों के साथ एक सीक्वल की विकसित किया जा रहा है। इंस्पेक्टर विजय प्रकाश अपनी ही प्रतिष्ठा बनाने के लिए जुनूनी है, जो उनके फरार पिता की चंद्र बोस की पूर्व जासूस, जिन्हें बत्तीस साल पहले ही राष्ट्रीय गद्दार करार दिया गया था, के कारण धूमिल हो गई थी, जिसकी परिणामस्वरूप विजय को छोड़कर उनके पूरे परिवार ने शर्म के कारण आत्महत्या कर ली। अपमान एक ही उदार पुलिस की अधिकारी की पवाडासामी को लुभाने की बहुत कोशिश करते हैं। शालिनी शालिनी अदालत में सामाजिक कार्यकर्ता समीरा थॉमस का प्रतिनिधित्व करती है, जो पूर्व एनएसए की एक निजी जल पैकेजिंग कंपनी के द्वारा संचालित की परियोजना वन की इंडिया वन पाइपलाइन के खिलाफ याचिका दायर कर रही है। अधिकारी महाराज राठौर इस परियोजना से पूरे भारत में पीने योग्य पानी की आपूर्ति को एकीकृत और नियंत्रित करने की उम्मीद है। अदालत ने उनकी याचिका स्वीकार करने से इनकार कर दिया।
जबकि समीरा को व्हील चेयर पर बैठे विक्टर के विक्टर से मिलने का मौका मिलता है, जो उसकी उद्देश्य को साझा करता है। समीरा राजाजी भवन में एक विरोध प्रदर्शन का आयोजन करती है, जबकि विजय को पता चलता है कि उन्नीस सौ अस्सी की दशक की रॉ एजेंटों के बारे में जानकारी वाली एक उच्च की वर्गीकृत फ़ाइल राजाजी भवन से चोरी हो गई। यह सोचते हुए कि समीरा ने फ़ाइल को चुरा ली है, विजय उसके घर जाता है और पिता के उसका बेटा तिमोथी उर्फ़ टिमी अकेले बेकरी से ऑर्डर ले रहा है। विजय टिमी को समीरा को ढूँढने के लिए जाता है, जिसका पता बेकरी में पता चलता है कि लेकिन उसे पता चलता है कि उसे गुमराह किया गया था क्योंकि समीरा ने अपनी स्मार्ट वॉच बेकरी को कूड़ेदान में फेंक दी थी। विजय समीरा की परिचित डा की कुप्पुसामी से मिलता है, जिससे उसे पता चलता है कि समीरा गलत इरादे नहीं पाल रही थी और टीमी को सारकॉइडोसिस का पता चला है कि पुलिस को समीरा की लाश मिली और उसकी मौत को आत्महत्या माना गया और फ़ाइल चुराने के लिए उसे राष्ट्रीय गद्दार घोषित किया गया और संदेह है कि उसने इसे बेच दिया है। विजय पर इस विश्वास करने से इनकार कर देता है और अपनी जाँच जारी रखते है और मानता है कि समीरा का अपहरण कर लिया गया था और उसे क्लोरीनीकरण टैंक में डुबो की दिया गया था, क्योंकि उसने सरदार के बारे में बताने से इनकार कर दिया था। विजय टीमी को एक पत्र पोस्ट करने में मदद करता है और समीरा की लैपटॉप तक पहुँचता है, जिसमें उसका एक वीडियो मिलता है, जिसमें वह समझाती है कि निजी कंपनियों के द्वारा बेचे जाने वाले प्लास्टिक की बोतलों में पानी सूरज की रोशनी के संपर्क में आने के कारण जहरीला पानी पैदा करता है और वन इंडिया पन पाइपलाइन के पीछे का इरादा अधिकारी की स्थापित करना है। भारत में जल आपूर्ति विजय और शालिनी को पता चलता है कि समीरा को अगले ही दिन एक रेलवे प्लेटफार्म पर एजेंट की करामपामपूची से मिलना है, जिसने उसे राजाजी भवन में गुप्त स्थान के बारे में बताया और उसे वहाँ तक पहुँचने के लिए एक चाबी दी थी। वे मंच पर जाती है और एजेंट को ढूंढते हैं जो स्थिति की गलत व्याख्या करके भागने की कोशिश करता है, लेकिन विजय उसका पीछा करता है। हालाँकि एक ही अज्ञात व्यक्ति अंत उसे एक दुर्घटना में मार डालता है। विजय अपना सामान सुरक्षित करते हैं और एक ही पता ढूंढता है कि जिस पर टीमी ने अपनी मृत्यु से पहले समीरा की निर्देशानुसार के पत्र पोस्ट किया था।
यह पत्र बांग्लादेश की चटगांव की जेल में पहुंचता है, जहां एक ही रहस्यमय बुजुर्ग व्यक्ति को खो रहा गया है, जिसे बत्तीस साल पहले ही बांग्लादेश के तट रक्षक ने बंदी बना लिया था और उसकी पहचान आज्ञात कोड रेड नामक पत्र के माध्यम से एक कोड की व्याख्या करने पर जेल प्रहरी से संपर्क करते हैं कि हैजिजेंस रा को एहसास हो गया कि सरदार बांग्लादेश में है। रा के प्रमुख चंद्र मोहन बांग्लादेश जाते हैं और जेल के गुंडों से पत्र को सरदार से छिपाकर रखने का अनुरोध करते हैं। राठौड़ को यह समझाया आ गया है और उन्होंने एनआईए से संपर्क किया कि और उन्हें निर्देश किया कि सरदार को जेल के वार्डन की द्वारा मार दिया जाए। हालांकि एक जेल प्रहरी ने सरदार को उस पत्र के बारे में बता दिया कि जिसकी परिणामस्वरूप वह जेल से भाग गया। विजय एक खंडहर को हो चुके पेट्रोल बंक पर पहुंचता है, जिसके बारे में वह करामूची के सामान के माध्यम से समझाता है और एक गुप्त सुरंग की ढूंढता है जो उसे एक फाइल तक ले जाती है। एक हत्यारा फाइल को पुनः प्राप्त करने के इरादे से विजय पर हमला करता है, लेकिन वह हत्यारे को हराने में सफल हो जाता है और फाइल को सुरक्षित कर लेता है। विजय और शालिनी फाइल देखते हैं और सरदार की कहानी के बारे में सीखते हैं। उन्नीस सौ पचासी में चंद्र बोस, जो एक किराया एजेंट है जिन्हें सरदार कहा जाता था, कि अपने संयुक्त परिवार के साथ रहकर नाटक करते थे। उसकी चचेरी बहन इंद्रानी उस पर क्रश रखती है और उसकी व्यवस्था को समझ और उसकी समझौता के लिए ही छिपाकर व्यवसाय की समझाती है, लेकिन उसके लिए छिपाकर रखने का फैसला करती है। उसे शादी कर लेती है। सीमा पर एक झील के प्रदूषित होने के बाद सरदार को उसके ही परीक्षक राठौड़ और एजेंट विक्टर के द्वारा भारत पाकिस्तान सीमा पर पाकिस्तान सेना के एक शिविर में घुसपैठ करके प्रतिद्वंदी की साजिश की व्याख्या करने के मिशन पर सौंपा गया। सरदार एक विस्फोट के कारण घायल होने के कारण खुद को स्थानीय निवासी बताता है और सेना के अधिकारी उसे इलाज के लिए शिविर में ले जाते हैं, जहां वह अधिकारियों को हरा देता है और खुद को उनमें से एक के रूप में बदल देता है। वह एक तस्वीर और चीनी भाषा में लिखी फाइल की एक टाइप लिखित प्रति के साथ शिविर से भाग जाता है। सरदार की मुलाकात कॉकरोच नाम की एक एजेंट से होती है, जिसे चीन वन इंडिया वन पाइपलाइन के माध्यम से भारत में पानी आपूर्ति को नियंत्रित करने की साजिश रचता है और अपनी साजिश के तहत पाकिस्तान के माध्यम से पानी को जहरीला बना देता है और लोगों को पैकेज्ड पानी खरीदने और पाइपलाइन परियोजना को स्वीकार करने के लिए प्रेरित करता है।
सरदार ने समझाया कि लॉफिंग ब्रदर नाम का एक व्यक्ति चीन को उनकी मिशन में मदद कर रहा है। राठौर और विक्टर ने लॉफिंग की ब्रदर का पता लगाने के लिए सरदार को तैनात किया, जबकि सरदार और इंदिरा का एक बेटा विजय है और सरदार को पता चलता है कि राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार पीके अब्राहम लॉफिंग ब्रदर है और राठौर को सूचित करते हैं कि अब्राहम को ख़त्म करने और गछार के रूप में ब्रांडेड होने की होने की पेशकश करते हैं, जब तक कि राठौड़ अब्राहम के इरादों को साबित नहीं कर देता। लालच में डूबा राठौड़ अब्राहम को ख़त्म करने के लिए सहमत हो जाता है और सरदार को स्थायी के रूप से गछार करार देने के और पैसे के लिए चीन को उसके मिशन में शामिल करने की साजिश रचता है। सरदार ने इब्राहिम की अपहरण किया और उसकी हत्या कर दी। एक फ़ोन कॉल पर सरदार ने राठौर से अपने ही पिता को सच्चाई बताने की अनुरोध किया, क्योंकि राठौर एक गचार के पिता के रूप में बुलाए जाने को सहन नहीं कर सके। सरदार ने जानबूझकर अपने कई पासपोर्ट उजागर करके खुद को बांग्लादेश तट रक्षक के द्वारा गिरफ्तार कर लिया है। इस बीच राठौर ने चीन के इरादों को साबित करने वाली सभी सबूतों को नष्ट कर दिया और अपने पद से इस्तीफा देकर सरदार के परिवार उनकी अनुरोध को अनुसार की सूचित नहीं किया। परिवार जाहिर तौर पर इन दोनों को एक गछार को आश्रय देने के लिए शर्मिंदा है। विजय को छोड़कर खुद को फांसी लगा लेता है, जबकि राठौर अपने प्रोजेक्ट चीन के साथ हाथ मिलाता है। वन इंडिया वन पाइपलाइन की कार्यान्वयन के लिए ही वन इंडिया पाइपलाइन की कार्यान्वयन की को समझाता है और क्रोधित हो जाता है कि पवाड़ा सामी की सरदार को लालच देने के लिए विजय को पकड़ने में राह की मदद करके अपने कर्तव्यों को पालन करता है, जबकि शालिनी विक्टर के पास जाती है जो टीमी को आश्रय दे रहा है। चंद्र मोहन ने विक्टर और टीमी को सुरक्षित रखने और मुख्यालय में लाने की आदेश दिया और उनकी आदेशों को लागू किया गया कि हालांकि उन्हें पता चलता है कि सरदार ने खुद को विक्टर के रूप में प्रच्छन्न किया था, जबकि शालिनी ने विक्टर को मृत पाया और एक हत्यारों को अलमारी में बांधा हुआ पाया। सरदार अन्य एजेंटों को हरा देता है और अपनी उंगलियों को निशान के माध्यम से तिजोरी तक पहुंचने के लिए एक एजेंट की उंगली काटकर टीमी के साथ तिजोरी में घुसपैठ करता है। रा एजेंट सरदार को पकड़ने का असफल प्रयास करते हैं, जबकि सरदार का महाराज से टकराव होता है, जो बताता है कि उसने सरदार को पूरे परिवार को गला घोंटकर मार डाला।
क्योंकि इंदिरा ने इब्राहिम को ख़त्म करने के बारे में बातचीत सुन ली थी। रेडिया ने फिक्र फ्रीक्वेंसी तक पहुंचकर सरदार के पिता को सच्चाई बताने की कोशिश की। बाद में उसने इसे हत्या का आत्महत्या के रूप में दे दिया और विजय को गछार का बेटा होने का सामाजिक कलंक झेलने के लिए छोड़ दिया। विजय यह सुनता है और क्रोधित हो जाता है कि सरदार सोडियम से भरा एक ट्रक लेता है और जल संयंत्र में पाइपलाइनों को विस्फोट करने के इरादे से टीमी के साथ भाग जाता है। सरदार की योजना को समझाते हुए राठौर उसे रोकने के लिए जल के संयंत्र की ओर जाते हैं और सरदार को मारने के लिए गार्डों को तैनात करता है, लेकिन सरदार उन्हें हरा देता है और ट्रक के साथ संयंत्र में घुस जाता है और टीमी को विस्फोट से बचने के लिए संयंत्र से बाहर जाने के लिए कहता है। विजय प्लाट पहुंचता है और टीमी से सरदार की योजना का पता चल लगाता है कि और उसे सफलतापूर्वक आयोजित करने में मदद करता है। सरदार सोडियम के ट्रैक में पानी में फेंक देता है और सफलतापूर्वक की पाइपलाइनों को नष्ट कर देता है और राठौर को मार डालता है और अंत विजय से मिलता है जो उसके गुणों को उजागर करने का इरादा रखता है। लेकिन सरदार रुक जाता है क्योंकि अगर राठौर की साजिशों का पर्दाफाश हो जाता तो जनता सरकार पर अपना भरोसा खो देगी और चली जाएगी। निर्दोष साबित हुई कि समीरावन इंडिया वन पाइपलाइन को रद्द कर दिया गया, जबकि सरदार को जिंदा न पकड़ जाने के कारण विजय को पुलिस बल से निलंबित कर दिया गया। चंद्रमोहन ने विजय को बताया कि वह वही था जिसने पुलिस बल से उसके निलंबित की साजिश रची थी और विजय की विजय को रा में एजेंट के रूप में भर्ती किया था और उसे आगेट को नाम देकर कंबोडिया में एक मिशन पर नियुक्त किया था। और अक्टूबर 2020 में सूत्रों ने दावा किया कि कार्ति को पीएस की मिथुन के द्वारा निर्देशित नई फिल्म में अभिनय करने की सूचना है, जिन्होंने विशाल की इरुम्बु थुराई 2018 और सिंह कार्तिकेयन की हीरो 2019 का निर्देशन किया था। फिल्म की आधिकारिक घोषणा चौदह नवंबर 2020 को दिवाली पर क्रोपेंस पिक्चर्स में पूजा के अवसर पर की गई। अप्रैल 2021 में राशि खन्ना को कार्तिक के साथ अभिनय करने के लिए मुख्य अभिनेत्री के रूप में घोषित किया गया था। साथ ही सिमरन को फिल्म में एक सामाजिक कार्यकर्ता की भूमिका निभाने के लिए हिलाने की भूमिका निभाने के लिए साइन किया गया था। निर्माताओं ने घोषणा चंकी पांडे को फिल्म में प्रतिद्वंदी के रूप में लिया गया, जो तमिल सिनेमा में उनकी पहली फिल्म है। मई में राजिशा की विजयन को दूसरी मुख्य अभिनेत्री के रूप में घोषित किया गया। मार्च में सिमरन ने अपने बैठने के शेड्यूल की टकराव के कारण इस परियोजना को छोड़ दिया कि इसके बजाय अभिनेत्री लैला ने उसी महीने इस परियोजना पर हस्ताक्षर किए कि सोलह साल की ब्रेक के बाद वह सिनेमा उद्योग में वापसी कर रही है। फिर पहले दिन की शूटिंग 26 अप्रैल 2021 को शुरू की गई। उन्नीस महामारी की दूसरी लहर के कारण चेन्नई में दो दिन की शूटिंग के बाद 29 अप्रैल 2021 को शूटिंग रोक दी गई। शूटिंग 9 जनवरी 2022 को फिर से शुरू। निर्माताओं ने 2 अक्टूबर का सेट बनाया। इस बीच सेट पर फिल्म की प्रमुख हिस्से को शूट करने की योजना बनाई। राशि खन्ना 5 फरवरी 2022 की सेट पर शामिल होगी और दूसरा शेड्यूल 19 मार्च 2022 को शुरू होगा। उनके हिस्से को 12 दिनों तक चेन्नई, मुंबई और मैसूर में फिल्माया गया। चंकी पांडे की आधिकारिक हिस्सों संसद की भवन की अजरबैजान और जॉर्जिया में फिल्माई गई थी। अब तक की निर्माताओं ने सेट के लिए चार करोड़ से अधिक खर्च किए हैं। सरदार को 21 अक्टूबर 2022 को दिवाली की पूर्व संध्या पर शिव कार्तिकेयन के राजकुमार के साथ रिलीज किया गया था, जिसकी आधिकारिक घोषणा कार्तिक के जन्मदिन पर की गई थी। तमिलनाडु के क्षेत्र के लिए फिल्म की वितरण अधिकार रेड की जायंट मूवीज के द्वारा हासिल किए गए थे। तेलुगु कर्नाटक क्षेत्र के वितरण अधिकार एवी मीडिया की कंसल्टेंट्स के द्वारा हासिल किए गए। फिल्म की नाटक पक्षधर स्ट्रीमिंग अधिकार आहा के द्वारा खरीदे गए थे। फिल्म की सैटेलाइट अधिकार शूटिंग से पहले ही तेलंगाना के टीवी को बेचे गए थे। 18 नवंबर 2022 को स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म पर फिल्म का डिजिटल प्रीमियर हुआ। सरदार को आलोचकों से अत्यधिक की सकारात्मक समीक्षा मिली। द इंडियन एक्सप्रेस की शोभा गुप्ता ने द इंडियन एक्सप्रेस की किरुभाकर की पुरुषोत्तम ने पैंतीस पाँच की स्टार दिए और लिखा कि हालांकि जिस गति से फिल्म में चीज़ें आगे बढ़ती है, आप उन कमियों को भूल जाते हैं और माफ़ कर देती हैं। पिंकविला की तन्मय शर्मा ने फिल्म की रेटिंग पैंतीस पाँच दी और लिखा, कुल मिलाकर कि सरदार निश्चित के रूप से इस त्यौहार सीजन में हिट है और कुछ ऐसा जिसे हर दर्शकों बड़े पर्दे पर देखना पसंद करेगा। सिनेमा एक्सप्रेस की अविनाश रामचंद्रन ने पाँच में से पैंतीस स्टार रेटिंग दी और लिखा कि हमें एक प्रकार की फ्रेंचाइजी का वादा करने का मिथुन की प्रवृत्ति ज्ञात है और सरदार के साथ उन्होंने निश्चित के रूप से उस वादे को पूरा करने की क्षमता वाली एक फिल्म दी है। एम इस फिल्म को पैंतीस रेटिंग दी और लिखा, सरदार एक की सॉलिड जासूसी फिल्म है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं कुछ कम नहीं। फर्स्ट पोस्ट की प्रियंका सुंदर फिल्म को पाँच में से तीन रेटिंग दी और लिखा, एक जासूसी फिल्म अगर वर्तमान में सेट है तो उसे स्टाइलिश सर्व और स्किल होना चाहिए। चूँकि सरदार आंशिक रूप से अस्सी के दशक पर आधारित है, इसलिए फिल्म में स्टंट अधिक क्रूर है और शारीरिक रूप से अंतरंग। द हिंदू के श्रीवास्तव एस ने लिखा कि कार्ति का इस सामान्य और संदेश भारी थ्रिलर में मनोरंजक की इंडिया टुडे के जानकी ने पाँच में से पच्चीस स्टार की रेटिंग दी और इसे एक मजबूत मूल विचार के साथ एक ठोस फिल्म कहा, यह वह कुछ चूक के साथ फिल्म देखने की लायक बनती है। बिहाइंड वुड्स के लिए एक आलोचक फिल्म को पाँच में से तीन रेटिंग दी और लिखा कि कार्ति ने एक और हिट फिल्म के साथ साबित कर दिया कि वह बॉक्स ऑफिस पर एक भरोसेमंद स्टार है जो आपके त्यौहार के जश्न को पूरा कर देगा। द न्यूज़ मिनट की सौम्या राजेंद्रा ने पंद्रह पाँच स्टार की रेटिंग दी और लिखा, फिल्म समय अवधि में चल रही है, एक देश से दूसरे देश में स्थानांतरित होती है और हमारे दिमाग में जानकारी के लिए ही जानकारी के डालने की अपनी महत्वाकांक्षा से कभी नहीं थकी थी। 27 अक्टूबर 2022 को आयोजित फिल्म की सफलता बैठक में प्रोडक्शन हाउस की द्वारा ही फिल्म के सीक्वल की आधिकारिक की घोषणा की गई। इसे अस्थायी के रूप से सरदार ने नाम दिया था कि कार्तिक के लिए ही एक दूसरे की द की एक की और कार्तिक की जन्म कार्तिक शिव कुमार का जन्म 25 मई उन्नीस सौ सतहत्तर को मद्रास, अब चेन्नई, तमिलनाडु की भारत में हुआ था। उन्होंने अपनी प्रारंभिक और माध्यमिक स्कूल शिक्षा सेंट के बाला भवन और सेंट बेंडे की Anglo Indian higher secondary school Chennai से पूरी की। उन्होंने क्रिसेंट इंजीनियरिंग कॉलेज चेन्नई की मैकेनिकल इंजीनियरिंग में स्नातक की डिग्री प्राप्त की स्नातक की। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं साउथ की सुपरस्टार कार्ति की करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है सरदार। तो दोस्तों, अगर आप भी कार्ति की फ़ैन हो और अगर आप sardar movie को देखना चाहती हो और साथ ही साथ इस मूवी को budget and box office collection को जानना चाहती हो तो इस video में अंत तक जरूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। सर, सर, सरदार अनुवादित की चीख 2022 की भारतीय तमिल भाषा की जासूसी एक्शन थ्रिलर फिल्म है जो पी एस की मिथ्रान के द्वारा लिखित और निर्देशित है। आर एस की लक्ष्मण कुमार के द्वारा उनकी प्रोडक्शन बैनर की प्रिंस पिक्चर्स के तहत निर्मित है। फिल्म में कार्ति दोहरी भूमिका में साथ ही राशि खन्ना, राजिशा विजयन, चंकी पांडे, लैला तृतीय की मुनि संकात, अविनाश योगी सेतु और बालाजी की शक्तिवेल भी प्रमुख की भूमिका में हैं।
संगीत जीवी प्रकाश कुमार की द्वारा रचा गया था। छायांकन जार्सी की विलियम्स की द्वारा किया गया था और रूबिन की द्वारा निष्पादन किया गया था। यह फिल्म हिंदी फिल्म अभिनेता चंकी पांडे की पहली फिल्म और लैला की तमिल सिनेमा में वापसी का प्रस्ताव है। और मुख्य फोटोग्राफी अप्रैल 2021 में शुरू हुई और चेन्नई, मुंबई, मैसूर की अजरबैजान और जॉर्जिया की स्थानों में सरदार को दिवाली सप्ताह से पहले ही 21 अक्टूबर 2022 को नाटकीय रूप से रिलीज किया गया था, जिसे समीक्षकों और दर्शकों के अत्यधिक सकारात्मक समीक्षा मिली और समीक्षाओं और व्यावसायिक रूप से सफल रही। सरदार ने दुनिया भर में 10 से तीन पचास करोड़ यूएस की तेरह मिलियन से अधिक की कमाई की। यह 2022 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली तमिल फिल्मों से एक है। फिल्म को मुख्य कलाकारों के साथ एक सीक्वल की विकसित किया जा रहा है। इंस्पेक्टर विजय प्रकाश अपनी ही प्रतिष्ठा बनाने के लिए जुनूनी है, जो उनके फरार पिता की चंद्रा बोस रा की पूर्व जासूस, जिन्हें बत्तीस साल पहले ही राष्ट्रीय गच्छार करार दिया गया था, के कारण धूमिल हो गई थी, जिसकी परिणामस्वरूप विजय को छोड़कर उनके पूरे परिवार ने शर्म के कारण आत्महत्या कर ली। अपमान एक ही उदार पुलिस की अधिकारी की पवाडासामी को लुभाने की बहुत कोशिश करता है। शालिनी शालिनी अदालत में सामाजिक कार्यकर्ता समीरा थॉमस का प्रतिनिधित्व करती है, जो पूर्व एनएसए की एक निजी जल पैकेजिंग कंपनी के द्वारा संचालित की परियोजना वन की इंडिया वन पाइपलाइन के खिलाफ याचिका दायर कर रही है। अधिकारी महाराज राठौर इस परियोजना से पूरे भारत में पीने योग्य पानी की आपूर्ति को एकीकृत और नियंत्रित करने की उम्मीद है। अदालत ने उनकी याचिका स्वीकार करने से इनकार कर दिया, जबकि समीरा को व्हील चेयर पर बैठे विक्टर के विक्टर से मिलने का मौका मिलता है, जो उसकी उद्देश्य को साझा करता है। समीरा राजाजी भवन में एक विरोध प्रदर्शन का आयोजन करती है, जबकि विजय को पता चलता है कि उन्नीस सौ अस्सी की दशक की रॉ एजेंटों के बारे में जानकारी वाली एक उच्च की वर्गीकृत फाइल राजाजी भवन से चोरी हो गई। यह सोचते हुए कि समीरा ने फाइल को चुरा ली है, विजय उसके घर जाता है और पिता के उसका बेटा तिमोथी उर्फ टिमी अकेले बेकरी से ऑर्डर ले रहा है।
विजय टीमी को समीरा को ढूँढने के लिए जाता है, जिसका पता बेकरी में पता चलता है कि लेकिन उसे पता चलता है कि उसे गुमराह किया गया था क्योंकि समीरा ने अपनी स्मार्ट वॉच बेकरी को कूड़ेदान में फेंक दी थी। विजय समीरा के परिचित डा की कुप्पुसामी से मिलता है, जिससे उसे पता चलता है कि समीरा गलत इरादे नहीं पाल रही थी और टीमी को सारकॉइडोसिस का पता चला है कि पुलिस को समीरा की लाश मिली और उसकी मौत को आत्महत्या माना गया और फाइल चुराने के लिए उसे राष्ट्रीय गच्छार घोषित किया गया और संदेह है कि उसने इसे बेच दिया है। विजय पर इस विश्वास करने से इनकार कर देता है और अपनी जांच जारी रखते और मानता है कि समीरा का अपहरण कर लिया गया था और उसे क्लोरीनीकरण टैंक में डुबो की दिया गया था क्योंकि उसने सरदार के बारे में बताने से इनकार कर दिया था। विजय टीमी को एक पत्र पोस्ट करने में मदद करता है और समीरा की लैपटॉप तक पहुंचता है, जिसमें उसका एक video मिलता है जिसमें वह समझाती है कि निजी कंपनियों के द्वारा बेचे जाने वाले प्लास्टिक की बोतलों में पानी सूरज की रोशनी के संपर्क में आने के कारण जहरीला पानी पैदा करता है और वन इंडिया वन पाइपलाइन के पीछे का इरादा अधिकारी की स्थापित करना है। भारत में जल आपूर्ति विजय और शालिनी को पता चलता है कि समीरा को अगले ही दिन एक रेलवे प्लेटफार्म पर एजेंट की करामपामपूची से मिलना है, जिसने उसे राजाजी भवन में गुप्त स्थान के बारे में बताया और उसे वहां तक पहुंचने के लिए एक चाबी दी थी। वे मंच पर जाती है और एजेंट को ढूंढते हैं जो स्थिति की गलत व्याख्या करके भागने की कोशिश करता है, लेकिन विजय उसका पीछा करता है। हालांकि एक ही अज्ञात व्यक्ति अंत उसे एक दुर्घटना में मार डालता है। विजय अपना सामान सुरक्षित करते हैं और एक ही पता ढूंढता है कि जिस पर टीमी ने अपनी मृत्यु से पहले समीरा की निर्देशानुसार की पत्र पोस्ट किया था। यह पत्र बांग्लादेश की चटगांव की जेल में पहुंचता है, जहां एक ही रहस्यमय बुजुर्ग व्यक्ति को खो रहा गया है, जिसे बत्तीस साल पहले ही बांग्लादेश के तट रक्षक ने बंदी बना लिया था और उसकी पहचान अज्ञात कोड रेड नामक पत्र के माध्यम से एक कोड की व्याख्या करने पर जेल प्रहरी से संपर्क करते हैं कि हैजिजेंस रा को एहसास हो गया कि सरदार बांग्लादेश में है। रा के प्रमुख चंद्रमोहन बांग्लादेश जाते हैं और जेल के गुंडों से पत्र को सरदार से छिपाकर रखने का अनुरोध करते हैं। राठौड़ को यह समझाया आ गया है और उन्होंने एनआईए से संपर्क किया कि और उन्हें निर्देश किया कि सरदार को जेल के वार्डन के द्वारा मार दिया जाए। हालाँकि एक जेल प्रहरी ने सरदार को उस पत्र के बारे में बता दिया कि जिसकी परिणामस्वरूप वह जेल से भाग गया। विजय एक खंडहर को हो चुके पेट्रोल बंक पर पहुँचता है, जिसके बारे में वह करामूची के सामान के माध्यम से समझाता है और एक गुप्त सुरंग की ढूंढता है जो उसे एक फाइल तक ले जाती है। एक हत्यारा फाइल को पुनः प्राप्त करने के इरादे से विजय पर हमला करता है, लेकिन वह हत्यारे को हराने में सफल हो जाता है और फाइल को सुरक्षित कर लेता है। विजय और शालिनी फाइल देखते हैं और सरदार की कहानी के बारे में सीखते हैं। उन्नीस सौ पचासी में चंद्र बोस, जो एक किराया एजेंट है जिन्हें सरदार कहा जाता था, कि अपने संयुक्त परिवार के साथ रहकर नाटक करते थे। उसकी चचेरी बहन इंद्रानी उस पर क्रश रखती है और उसकी व्यस्तता को समझ और उसकी समझौता के लिए ही छिपाकर व्यवसाय की समझाती है, लेकिन उसके लिए छिपाकर रखने का फैसला करती है। उसे शादी कर लेती है। सीमा पर एक झील के प्रदूषित होने के बाद सरदार को उसके ही परीक्षक राठौड़ और एजेंट विक्टर के द्वारा भारत पाकिस्तान सीमा पर पाकिस्तान सेना के एक शिविर में घुसपैठ करके प्रतिद्वंदी की साजिश की व्याख्या करने के मिशन पर सौंपा गया। सरदार एक विस्फोट के कारण घायल होने के कारण खुद को स्थानीय निवासी बताता है और सेना के अधिकारी उसे इलाज के लिए शिविर में ले जाते हैं, जहां वह अधिकारियों को हरा देता है और खुद को उनमें से एक के रूप में बदल देता है। वह एक तस्वीर और चीनी भाषा में लिखी फाइल की एक टाइप लिखित प्रति के साथ शिविर से भाग जाता है। सरदार की मुलाकात कॉकरोच नाम की एक एजेंट से होती है, जिसे चीन वन इंडिया वन पाइपलाइन के माध्यम से भारत में पानी आपूर्ति को नियंत्रित करने की साजिश रचता है और अपनी साजिश के तहत पाकिस्तान के माध्यम से पानी को जहरीला बना देता है और लोगों को पैकेज्ड पानी खरीदने और पाइपलाइन परियोजना को स्वीकार करने के लिए प्रेरित करता है। सरदार ने समझाया कि लॉफिंग ब्रदर नाम का एक व्यक्ति चीन को उनकी मिशन में मदद कर रहा है। राठौड़ और विक्टर ने लॉफिंग की ब्रदर का पता लगाने के लिए सरदार को तैनात किया, जबकि सरदार और इंदिरा का एक बेटा विजय है और सरदार को पता चलता है कि राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार पीके अब्राहम लॉफिंग ब्रदर है और राठौड़ को सूचित करते हैं कि अब्राहम को ख़त्म करने और गछार के रूप में ब्रांडेड होने की होने की पेशकश करते हैं, जब तक कि राठौड़ अब्राहम के इरादों को साबित नहीं कर देता। लालच में डूबा राठौड़ अब्राहम को ख़त्म करने के लिए सहमत हो जाता है और सरदार को स्थायी के रूप से गछार करार देने के और पैसे के लिए चीन को उसके मिशन में शामिल करने की साजिश रचता है। सरदार ने इब्राहिम की अपहरण किया और उसकी हत्या कर दी। एक फ़ोन कॉल पर सरदार ने राठौर से अपने ही पिता को सच्चाई बताने की अनुरोध किया, क्योंकि राठौर एक गछार के पिता के रूप में बुलाए जाने को सहन नहीं कर सके। सरदार ने जानबूझकर अपने कई पासपोर्ट उजागर करके खुद को बांग्लादेश तट रक्षक के द्वारा गिरफ्तार कर लिया है। इस बीच राठौर ने चीन के इरादों को साबित करने वाली सभी सबूतों को नष्ट कर दिया और अपने पद से इस्तीफा देकर सरदार के परिवार उनकी अनुरोध को अनुसार की सूचित नहीं किया। परिवार जाहिर तौर पर इन दोनों को एक गछार को आश्रय देने के लिए शर्मिंदा है। विजय को छोड़कर खुद को फांसी लगा लेता है, जबकि राठौर अपने प्रोजेक्ट चीन के साथ हाथ मिलाता है। वन इंडिया वन पाइपलाइन की कार्यान्वयन के लिए ही वन इंडिया पाइपलाइन की कार्यान्वयन की को समझाता है और क्रोधित हो जाता है कि पवाड़ा स्वामी की सरदार को लालच देने के लिए विजय को पकड़ने में राह की मदद करके अपने कर्तव्यों को पालन करता है, जबकि शालिनी विक्टर के पास जाती है जो टीमी को आश्रय दे रहा है। चंद्र मोहन ने विक्टर और टीमी को सुरक्षित रखने और मुख्यालय में लाने के आदेश दिया और उनकी आदेशों को लागू किया गया कि हालांकि उन्हें पता चलता है कि सरदार ने खुद को विक्टर के रूप में प्रच्छन्न किया था, जबकि शालिनी ने विक्टर को मृत पाया और एक हथियारों को अलमारी में बांधा हुआ पाया। सरदार अन्य एजेंटों को हरा देता है और अपनी उंगलियों को निशान के माध्यम से तिजोरी तक पहुंचने के लिए एक एजेंट की उंगली काटकर टीमी के साथ तिजोरी में घुसपैठ करता है। रा एजेंट सरदार को पकड़ने का असफल प्रयास करती है, जबकि सरदार का महाराज से टकराव होता है, जो बताता है कि उसने सरदार को पूरे परिवार को गला घोंटकर मार डाला, क्योंकि इंदिरा ने इब्राहिम को ख़त्म करने के बारे में बातचीत सुन ली थी। रेडिया ने फिक्र फ्रीक्वेंसी तक पहुंचकर सरदार के पिता को सच्चाई बताने की कोशिश की। बाद में उसने इसे हत्या का आत्महत्या के रूप में दे दिया और विजय को गछार का बेटा होने का सामाजिक कलंक झेलने के लिए छोड़ दिया। विजय यह सुनता है और क्रोधित हो जाता है कि सरदार सोडियम से भरा एक ट्रक लेता है और जल संयंत्र में पाइपलाइनों को विस्फोट करने के इरादे से टीमी के साथ भाग जाता है। सरदार की योजना को समझाते हुए राठौर उसे रोकने के लिए जल के संयंत्र की ओर जाते हैं और सरदार को मारने के लिए गार्डों को तैनात करता है, लेकिन सरदार उन्हें हरा देता है और ट्रक के साथ संयंत्र में घुस जाता है और टीमी को विस्फोट से बचने के लिए संयंत्र से बाहर जाने के लिए कहता है। विजय प्लाट पहुंचता है और टीमी से सरदार की योजना का पता चल लगाता है कि और उसे सफलतापूर्वक आयोजित करने में मदद करता है। सरदार सोडियम के ट्रैक में पानी में फेंक देता है और सफलतापूर्वक की पाइपलाइनों को नष्ट कर देता है और राठौड़ को मार डालता है और अंत विजय से मिलता है जो उसके गुणों को उजागर करने का इरादा रखता है। लेकिन सरदार रुक जाता है क्योंकि अगर राठौड़ की साजिशों का पर्दाफाश हो जाता तो जनता सरकार पर अपना भरोसा खो देगी और चली जाएगी। निर्दोष साबित हुई कि समीरावन इंडिया वन पाइपलाइन को रद्द कर दिया गया, जबकि सरदार को जिंदा न पकड़ जाने के कारण विजय को पुलिस बल से निलंबित कर दिया गया। चंद्रमोहन ने विजय को बताया कि वह वही था जिसने पुलिस बल से उसके निलंबित की साजिश रची थी और विजय की विजय को रा में एजेंट के रूप में भर्ती किया था और उसे आगेट को नाम देकर कंबोडिया में एक मिशन पर नियुक्त किया था। और अक्टूबर 2020 में सूत्रों ने दावा किया कि कार्ति को पीएस की मिथुन के द्वारा निर्देशित नई फिल्म में अभिनय करने की सूचना है, जिन्होंने विशाल की इरुम्बु थुराई 2018 और सिंह कार्तिकेयन की हीरो 2019 का निर्देशन किया था। फिल्म की आधिकारिक घोषणा चौदह नवंबर 2020 को दिवाली पर क्रोप्रिंस पिक्चर्स में पूजा के अवसर पर की गई। अप्रैल 2021 में राशि खन्ना को कार्तिक के साथ अभिनय करने के लिए मुख्य अभिनेत्री के रूप में घोषित किया गया था। साथ ही सिमरन को फिल्म में एक सामाजिक कार्यकर्ता की भूमिका निभाने के लिए हिलाने की भूमिका निभाने के लिए साइन किया गया था। निर्माताओं ने घोषणा चंकी पांडे को फिल्म में प्रतिद्वंदी के रूप में लिया गया, जो तमिल सिनेमा में उनकी पहली फिल्म है। मई में राजिशा की विजयन को दूसरी मुख्य अभिनेत्री के रूप में घोषित किया गया। मार्च में सिमरन ने अपने बैठने के शेड्यूल की टकराव के कारण इस परियोजना को छोड़ दिया कि इसके बजाय अभिनेत्री लैला ने उसी महीने इस परियोजना पर हस्ताक्षर किए कि सोलह साल की ब्रेक के बाद वह सिनेमा उद्योग में वापसी कर रही है। फिर पहले दिन की शूटिंग 26 अप्रैल 2021 को शुरू की गई। उन्नीस महामारी की दूसरी लहर के कारण चेन्नई में दो दिन की शूटिंग के बाद 29 अप्रैल 2021 को शूटिंग रोक दी गई। शूटिंग 9 जनवरी 2022 को फिर से शुरू। निर्माताओं ने 2 अक्टूबर का सेट बनाया। इस बीच सेट पर फिल्म की प्रमुख हिस्से को शूट करने की योजना बनाई। राशि खन्ना 5 फरवरी 2022 की सेट पर शामिल होगी और दूसरा शेड्यूल 19 मार्च 2022 को शुरू होगा। उनके हिस्से को 12 दिनों तक चेन्नई, मुंबई और मैसूर में फिल्माया गया। चंकी पांडे की आधी कास्ट हिस्सों संसद के भवन की अजरबैजान और जॉर्जिया में फिल्माई गई थी। अब तक की निर्माताओं ने सेट के लिए चार करोड़ से अधिक खर्च किए हैं। सरदार को 21 अक्टूबर 2022 को दिवाली की पूर्व संध्या पर शिव कार्तिकेयन के राजकुमार के साथ रिलीज किया गया था, जिसकी आधिकारिक घोषणा कार्तिक के जन्मदिन पर की गई थी। तमिलनाडु के क्षेत्र के लिए फिल्म की वितरण अधिकार रेड की जाइंट मूवीज के द्वारा हासिल किए गए थे। तेलुगु कर्नाटक क्षेत्र के वितरण अधिकार एवी मीडिया की कंसल्टेंट्स के द्वारा हासिल किए गए। फिल्म की नाटक पक्षधर स्ट्रीमिंग अधिकार आहा के द्वारा खरीदे गए थे। फिल्म की सैटेलाइट अधिकार शूटिंग से पहले ही तेलंगाना की टीवी को बेचे गए थे। 18 नवंबर 2022 को स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म पर फिल्म का डिजिटल प्रीमियर हुआ। सरदार को आलोचकों से अत्यधिक की सकारात्मक समीक्षा मिली। द इंडियन एक्सप्रेस की शोभा गुप्ता ने द इंडियन एक्सप्रेस की किरुभाकर की पुरुषोत्तम ने पैंतीस पाँच की स्टार दिए और लिखा कि हालांकि जिस गति से फिल्म में चीज़ें आगे बढ़ती है, आप उन कमियों को भूल जाते हैं और माफ़ कर देती हैं। पिंक विला की तन्मय शर्मा ने फिल्म की रेटिंग पैंतीस पाँच दी और लिखा, कुल मिलाकर कि सरदार निश्चित के रूप से इस त्यौहार सीजन में हिट है और कुछ ऐसा जिसे हर दर्शकों बड़े पर्दे पर देखना पसंद करेगा। सिनेमा एक्सप्रेस की अविनाश रामचंद्रन ने पाँच में से पैंतीस स्टार रेटिंग दी और लिखा कि हमें एक प्रकार की फ्रेंचाइजी का वादा करने का मिथुन की प्रवृत्ति ज्ञात है और सरदार के साथ उन्होंने निश्चित के रूप से उस वादे को पूरा करने की क्षमता वाली एक फिल्म दी है। एम इस फिल्म को पैंतीस रेटिंग दी और लिखा, सरदार एक की सॉलिड जासूसी फिल्म है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं कुछ कम नहीं। फर्स्ट पोस्ट की प्रियंका सुंदर फिल्म को पाँच में से तीन रेटिंग दी और लिखा, एक जासूसी फिल्म अगर वर्तमान में सेट है तो उसे स्टाइलिश, शार्प और स्किल होना चाहिए। चूंकि सरदार आंशिक रूप से अस्सी के दशक पर आधारित है, इसलिए फिल्म में स्टंट अधिक क्रूर है और शारीरिक रूप से अंतरंग। द हिंदू के श्रीवास्तव एस ने लिखा कि कार्तिक का इस सामान्य और संदेश भारी थ्रिलर में मनोरंजक की इंडिया टुडे के जानकी ने पाँच में से पच्चीस स्टार की रेटिंग दी और इसे एक मजबूत मूल विचार के साथ एक ठोस फिल्म कहा, जहां वह कुछ चूक के साथ फिल्म देखने की लायक बनती है। बिहाइंड वुड्स के लिए एक आलोचक फिल्म को पाँच में से तीन रेटिंग दी और लिखा कि कार्ति ने एक और हिट फिल्म के साथ साबित कर दिया कि वह बॉक्स ऑफिस पर एक भरोसेमंद स्टार है जो आपके त्यौहार की जंत को पूरा कर देगा। द न्यूज मिनट की सौम्या राजेंद्रा ने पंद्रह पाँच स्टार की रेटिंग दी और लिखा, फिल्म समय अवधि में चल रही है, एक देश से दूसरे देश में स्थानांतरित होती है और हमारे दिमाग में जानकारी के लिए ही।
जानकारी के डालने की अपनी महत्वाकांक्षा से कभी नहीं थकी थी। 27 अक्टूबर 2022 को आयोजित फिल्म की सफलता बैठक में प्रोडक्शन हाउस की द्वारा ही फिल्म के सीक्वल की आधिकारिक की घोषणा की गई। इसी अस्थायी के रूप से सरदार ने नाम लिया था कि कार्तिक के लिए ही एक दूसरे की द की एक की और कार्तिक की जन्म कार्तिक शिव कुमार का जन्म 25 मई उन्नीस सौ सतहत्तर को मद्रास, अब चेन्नई, तमिलनाडु की भारत में हुआ था। उन्होंने अपनी प्रारंभिक और माध्यमिक स्कूल शिक्षा सेंट की बाला भवन और सेंट बेंडे की Anglo Indian higher secondary school Chennai से पूरी की। उन्होंने क्रिश्चियन इंजीनियरिंग कॉलेज चेन्नई की मैकेनिकल इंजीनियरिंग में स्नातक की डिग्री प्राप्त की। स्नातक की। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं साउथ की सुपरस्टार कार्ति की करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है सरदार। तो दोस्तों, अगर आप भी कार्ति की फ़ैन हो और अगर आप sardar movie को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को budget and box office collection को जानना चाहते हो तो इस video में अंत तक जरूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। सर, सर, सरदार अनुवादित की चीख 2022 की भारतीय तमिल भाषा की जासूसी एक्शन थ्रिलर फिल्म है जो पीएस की मिथरान के द्वारा लिखित और निर्देशित है। आर एस की लक्ष्मण कुमार की द्वारा उनकी प्रोडक्शन बैनर की प्रिंस पिक्चर्स के तहत निर्मित है। फिल्म में कार्ति दोहरी भूमिका में साथ ही राशि खन्ना, राजिशा विजयन, चंकी पांडे, लैला तृतीय की मुनि संकात, अविनाश योगी सेतु और बालाजी की शक्तिवेल भी प्रमुख की भूमिका में हैं। संगीत जीवी प्रकाश कुमार की द्वारा रचा गया था। छायांकन जार्सी की विलियम्स की द्वारा किया गया था और रूबिन की द्वारा निष्पादन किया गया था। यह फिल्म हिंदी फिल्म अभिनेता चंकी पांडे की पहली फिल्म और लैला की तमिल सिनेमा में वापसी का प्रताप है। और मुख्य फोटोग्राफी अप्रैल 2021 में शुरू हुई और चेन्नई, मुंबई, मैसूर की अजरबैजान और जॉर्जिया की स्थानों में सरदार को दिवाली सप्ताह से पहले ही 21 अक्टूबर 2022 को नाटकीय रूप से रिलीज किया गया था, जिसे समीक्षकों और दर्शकों की अत्यधिक की सकारात्मक की समीक्षा मिली और समीक्षाओं और व्यावसायिक रूप से सफल रही। सरदार ने दुनिया भर में 10 से तीन पचास करोड़ यूएस की तेरह मिलियन से अधिक की कमाई की। यह 2022 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली तमिल फिल्मों से एक है।
फिल्म को मुख्य कलाकारों के साथ एक सीक्वल की विकसित किया जा रहा है। इंस्पेक्टर विजय प्रकाश अपनी ही प्रतिष्ठा बनाने के लिए जुनूनी है, जो उनके फरार पिता की चंद्रा बोस रा की पूर्व जासूस, जिन्हें बत्तीस साल पहले ही राष्ट्रीय गच्छार करार दिया गया था, के कारण धूमिल हो गई थी, जिसकी परिणामस्वरूप विजय को छोड़कर उनके पूरे परिवार ने शर्म के कारण आत्महत्या कर ली। अपमान एक ही उदार पुलिस की अधिकारी की पवाडासामी को लुभाने की बहुत कोशिश करता है। शालिनी शालिनी अदालत में सामाजिक कार्यकर्ता समीरा थॉमस का प्रतिनिधित्व करती है, जो पूर्व एनएसए की एक निजी जल पैकेजिंग कंपनी के द्वारा संचालित की परियोजना वन की इंडिया वन पाइपलाइन के खिलाफ याचिका दायर कर रही है। अधिकारी महाराज राठौर इस परियोजना से पूरे भारत में पीने योग्य पानी की आपूर्ति को एकीकृत और नियंत्रित करने की उम्मीद है। अदालत ने उनकी याचिका स्वीकार करने से इनकार कर दिया, जबकि समीरा को व्हील चेयर पर बैठे विक्टर के विक्टर से मिलने का मौका मिलता है, जो उसकी उद्देश्य को साझा करता है। समीरा राजाजी भवन में एक विरोध प्रदर्शन का आयोजन करती है, जबकि विजय को पता चलता है कि उन्नीस सौ अस्सी की दशक की रा एजेंटों के बारे में जानकारी वाली एक उच्च की वर्गीकृत फाइल राजाजी भवन से चोरी हो गई। यह सोचते हुए कि समीरा ने फाइल को चुरा ली है, विजय उसके घर जाता है और पिता के उसका बेटा तिमोथी उर्फ टिमी अकेले बेकरी से ऑर्डर ले रहा है। विजय टिमी को समीरा को ढूंढने के लिए जाता है, जिसका पता बेकरी में पता चलता है कि लेकिन उसे पता चलता है कि उसे गुमराह किया गया था, क्योंकि समीरा ने अपनी स्मार्ट वॉच बेकरी को कूड़ेदान में फेंक दी थी। विजय समीरा के परिचित डा की कुप्पुसामी से मिलता है, जिससे उसे पता चलता है कि समीरा गलत इरादे नहीं पाल रही थी और टिमी को सारकॉइडोसिस का पता चला है कि पुलिस को समीरा की लाश मिली और उसकी मौत को आत्महत्या माना गया और फाइल चुराने के लिए उसे राष्ट्रीय गच्छार घोषित किया गया और संदेह है कि उसने इसे बेच दिया है। विजय पर इस विश्वास करने से इनकार कर देता है और अपनी जांच जारी रखते है और मानता है कि समीरा का अपहरण कर लिया गया था और उसे क्लोरीनीकरण टैंक में डुबो की दिया गया था।
क्योंकि उसने सरदार के बारे में बताने से इनकार कर दिया था। विजय टीमी को एक पत्र पोस्ट करने में मदद करता है और समीरा की लैपटॉप तक पहुंचता है, जिसमें उसका एक video मिलता है, जिसमें वह समझाती है कि निजी कंपनियों के द्वारा बेचे जाने वाले प्लास्टिक की बोतलों में पानी सूरज की रोशनी के संपर्क में आने के कारण जहरीला पानी पैदा करता है और वन इंडिया वन पाइपलाइन के पीछे का इरादा अधिकारी की स्थापित करना है। भारत में जल आपूर्ति। विजय और शालिनी को पता चलता है कि समीरा को अगले ही दिन एक रेलवे प्लेटफार्म पर एजेंट की करामपामपूची से मिलना है, जिसने उसे राजाजी भवन में गुप्त स्थान के बारे में बताया और उसे वहां तक पहुंचने के लिए एक चाबी दी थी। वे मंच पर जाती है और एजेंट को ढूंढते हैं जो स्थिति की गलत व्याख्या करके भागने की कोशिश करता है, लेकिन विजय उसका पीछा करता है। हालांकि एक ही अज्ञात व्यक्ति अंत उसे एक दुर्घटना में मार डालता है। विजय अपना सामान सुरक्षित करते हैं और एक ही पता ढूंढता है कि जिस पर टीमी ने अपनी मृत्यु से पहले समीरा की निर्देशानुसार के पत्र पोस्ट किया था। यह पत्र बांग्लादेश की चटगांव की जेल में पहुंचता है, जहां एक ही रहस्यमय बुजुर्ग व्यक्ति को खो रहा गया है, जिसे बत्तीस साल पहले ही बांग्लादेश के तट रक्षक ने बंदी बना लिया था और उसकी पहचान अज्ञात कोड रेड नामक पत्र के माध्यम से एक कोड की व्याख्या करने पर जेल प्रहरी से संपर्क करते हैं कि हैजिजेंस रा को एहसास हो गया कि सरदार बांग्लादेश में है। रा के प्रमुख चंद्रमोहन बांग्लादेश जाते हैं और जेल के गुंडों से पत्र को सरदार से छिपाकर रखने का अनुरोध करते हैं। राठौड़ को यह समझाया आ गया है और उन्होंने एनआईए से संपर्क किया कि और उन्हें निर्देश किया कि सरदार को जेल के वार्डन के द्वारा मार दिया जाए। हालांकि एक जेल प्रहरी ने सरदार को उस पत्र के बारे में बता दिया कि जिसकी परिणामस्वरूप वह जेल से भाग गया। विजय एक खंडहर को हो चुके पेट्रोल बंक पर पहुंचता है, जिसके बारे में वह करामूची के सामान के माध्यम से समझाता है और एक गुप्त सुरंग की ढूंढता है जो उसे एक फाइल तक ले जाती है। एक हत्यारा फाइल को पुनर्प्राप्त करने के इरादे से विजय पर हमला करता है, लेकिन वह हत्यारे को हराने में सफल हो जाता है और फाइल को सुरक्षित कर लेता है।
विजय और शालिनी फ़ाइल देखते हैं और सरदार की कहानी के बारे में सीखते हैं। उन्नीस सौ पचासी में चंद्र बोस, जो एक किराया एजेंट है जिन्हें सरदार कहा जाता था, कि अपने संयुक्त परिवार के साथ रहकर नाटक करते थे। उसकी चचेरी बहन इंद्रानी उस पर क्रश रखती है और उसकी वयस्कता को समझ और उसकी समझौता के लिए ही छिपाकर व्यवसाय की समझाती है, लेकिन उसके लिए छिपाकर रखने का फैसला करती है। उसे शादी कर लेती है। सीमा पर एक झील की प्रदूषित होने के बाद सरदार को उसके ही परीक्षक राठौड़ और एजेंट विक्टर के द्वारा भारत पाकिस्तान सीमा पर पाकिस्तान सेना के एक शिविर में घुसपैठ करके प्रतिद्वंदी की साजिश की व्याख्या करने के मिशन पर सौंपा गया। सरदार एक विस्फोट के कारण घायल होने के कारण खुद को स्थानीय निवासी बताता है और सेना के अधिकारी उसे इलाज के लिए शिविर में ले जाते हैं, जहां वह अधिकारियों को हरा देता है और खुद को उनमें से एक के रूप में बदल देता है। वह एक तस्वीर और चीनी भाषा में लिखी फाइल की एक टाइप लिखित प्रति के साथ शिविर से भाग जाता है। सरदार की मुलाकात कॉकरोच नाम की एक एजेंट से होती है, जिसे चीन वन इंडिया वन पाइपलाइन के माध्यम से भारत में पानी आपूर्ति को नियंत्रित करने की साजिश रचता है और अपनी साजिश के तहत पाकिस्तान के माध्यम से पानी को जहरीला बना देता है और लोगों को पैकेज्ड पानी खरीदने और पाइपलाइन परियोजना को स्वीकार करने के लिए प्रेरित करता है। सरदार ने समझाया कि लॉफिंग ब्रदर नाम का एक व्यक्ति चीन को उनकी मिशन में मदद कर रहा है। राठौड़ और विक्टर ने लॉफिंग की ब्रदर का पता लगाने के लिए सरदार को तैनात किया, जबकि सरदार और इंदिरा का एक बेटा विजय है और सरदार को पता चलता है कि राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार पीके अब्राहम लॉफिंग ब्रदर है और राठौड़ को सूचित करते हैं कि अब्राहम को ख़त्म करने और गछार के रूप में ब्रांडेड होने की होने की पेशकश करते हैं, जब तक कि राठौड़ अब्राहम के इरादों को साबित नहीं कर देता। लालच में डूबा राठौड़ अब्राहम को ख़त्म करने के लिए सहमत हो जाता है और सरदार को स्थायी के रूप से गछार करना देने के और पैसे के लिए चीन को उसके मिशन में शामिल करने की साजिश रचता है। सरदार ने इब्राहिम की अपहरण किया और उसकी हत्या कर दी। एक फ़ोन कॉल पर सरदार ने राठौर से अपने ही पिता को सच्चाई बताने की अनुरोध किया, क्योंकि राठौर एक गछार के पिता के रूप में बुलाए जाने को सहन नहीं कर सके। सरदार ने जानबूझकर अपने कई पासपोर्ट उजागर करके खुद को बांग्लादेश तटरक्षक के द्वारा गिरफ्तार कर लिया है।
इस बीच राठौर ने चीन के इरादों को साबित करने वाली सभी सबूतों को नष्ट कर दिया और अपने पद से इस्तीफा देकर सरदार के परिवार उनकी अनुरोध को अनुसार की सूचित नहीं किया। परिवार ज़ाहिर तौर पर इन दोनों को एक गछार को आश्रय देने के लिए शर्मिंदा है। विजय को छोड़कर खुद को फांसी लगा लेता है, जबकि राठौर अपने प्रोजेक्ट चीन के साथ हाथ मिलाता है। वन इंडिया वन पाइपलाइन की कार्यान्वयन के लिए ही वन इंडिया पाइपलाइन की कार्यान्वयन की को समझाता है और क्रोधित हो जाता है कि पवाड़ा सामी की सरदार को लालच देने के लिए विजय को पकड़ने में राह की मदद करके अपने कर्तव्यों को पालन करता है, जबकि शालिनी विक्टर के पास जाती है जो टीमी को आश्रय दे रहा है। चंद्र मोहन ने विक्टर और टीमी को सुरक्षित रखने और मुख्यालय में लाने के आदेश दिया और उनकी आदेशों को लागू किया गया कि हालाँकि उन्हें पता चलता है कि सरदार ने खुद को विक्टर के रूप में प्रच्छन्न किया था, जबकि शालिनी ने विक्टर को मृत पाया और एक हथियारों को अलमारी में बांधा हुआ पाया। सरदार अन्य एजेंटों को हरा देता है और अपनी उंगलियों को निशान के माध्यम से तिजोरी तक पहुँचने के लिए एक एजेंट की उंगली काटकर टीमी के साथ तिजोरी में घुसपैठ करता है। रा एजेंट सरदार को पकड़ने का असफल प्रयास करती है, जबकि सरदार का महाराज से टकराव होता है, जो बताता है कि उसने सरदार को पूरे परिवार को गला घोंटकर मार डाला, क्योंकि इंदिरा ने इब्राहिम को ख़त्म करने के बारे में बातचीत सुन ली थी। रेडिया ने फिक्र फ्रीक्वेंसी तक पहुंचकर सरदार के पिता को सच्चाई बताने की कोशिश की। बाद में उसने इसे हत्या का आत्महत्या के रूप में दे दिया और विजय को गछार का बेटा होने का सामाजिक कलंक झेलने के लिए छोड़ दिया। विजय यह सुनता है और क्रोधित हो जाता है कि सरदार सोडियम से भरा एक ट्रक लेता है और जल संयंत्र में पाइपलाइनों को विस्फोट करने के इरादे से टीमी के साथ भाग जाता है। सरदार की योजना को समझाते हुए राठौर उसे रोकने के लिए जल के संयंत्र की ओर जाते हैं और सरदार को मारने के लिए गार्डों को तैनात करता है, लेकिन सरदार उन्हें हरा देता है और ट्रक के साथ संयंत्र में घुस जाता है और टीमी को विस्फोट से बचने के लिए संयंत्र से बाहर जाने के लिए कहता है। विजय प्लाट पहुँचता है और टीमी से सरदार की योजना का पता चल लगाता है कि और उसे सफलतापूर्वक आयोजित करने में मदद करता है। सरदार सोडियम के ट्रैक में पानी में फेंक देता है और सफलतापूर्वक की पाइपलाइनों को नष्ट कर देता है और राठौर को मार डालता है और अंत विजय से मिलता है, जो उसके गुणों को उजागर करने का इरादा रखता है। लेकिन सरदार रुक जाता है क्योंकि अगर राठौर की साजिशों का पर्दाफाश हो जाता तो जनता सरकार पर अपना भरोसा खो देगी और चली जाएगी। निर्दोष साबित हुई कि समीरा वन इंडिया वन पाइपलाइन को रद्द कर दिया गया, जबकि सरदार को ज़िंदा न पकड़ जाने के कारण विजय को पुलिस बल से निलंबित कर दिया गया। चंद्रमोहन ने विजय को बताया कि वह वही था जिसने पुलिस बल से उसके निलंबित की साजिश रची थी और विजय की विजय को रा में एजेंट के रूप में भर्ती किया था और उसे आगे को नाम देकर कंबोडिया में एक मिशन पर नियुक्त किया था। और अक्टूबर 2020 में सूत्रों ने दावा किया कि कार्ति को पीएस की मित्रन के द्वारा निर्देशित नई फ़िल्म में अभिनय करने की सूचना है, जिन्होंने विशाल की इरुम्बु थुराई 2018 और सिंह कार्तिकेयन की हीरो 2019 का निर्देशन किया था। फ़िल्म की आधिकारिक घोषणा चौदह नवंबर 2020 को दिवाली पर क्रोप्रिंस पिक्चर्स में पूजा के अवसर पर की गई। अप्रैल 2021 में राशि खन्ना को कार्तिक के साथ अभिनय करने के लिए मुख्य अभिनेत्री के रूप में घोषित किया गया था। साथ ही सिमरन को फ़िल्म में एक सामाजिक कार्यकर्ता की भूमिका निभाने के लिए हिलाने की भूमिका निभाने के लिए साइन किया गया था। निर्माताओं ने घोषणा चंकी पांडे को फ़िल्म में प्रतिद्वंदी के रूप में लिया गया, जो तमिल सिनेमा में उनकी पहली फ़िल्म है। मई में राजिशा की विजयन को दूसरी मुख्य अभिनेत्री के रूप में घोषित किया गया। मार्च में सिमरन ने अपने बैठने के शेड्यूल की टकराव के कारण इस परियोजना को छोड़ दिया कि इसके बजाय अभिनेत्री लैला ने उसी महीने इस परियोजना पर हस्ताक्षर किए कि सोलह साल की ब्रेक के बाद वह सिनेमा उद्योग में वापसी कर रही है। फिर पहले दिन की शूटिंग 26 अप्रैल 2021 को शुरू की गई। उन्नीस महामारी की दूसरी लहर के कारण चेन्नई में दो दिन की शूटिंग के बाद 29 अप्रैल 2021 को शूटिंग रोक दी गई। शूटिंग 9 जनवरी 2022 को फिर से शुरू। निर्माताओं ने 2 अक्टूबर का सेट बनाया। इस बीच सेट पर फ़िल्म की प्रमुख हिस्से को शूट करने की योजना बनाई। राशि खन्ना 5 फरवरी 2022 की सेट पर शामिल होगी और दूसरा शेड्यूल 19 मार्च 2022 को शुरू होगा। उनके हिस्से को बारह दिनों तक चेन्नई, मुंबई और मैसूर में फिल्माया गया। चंकी पांडे की आधिकारिक हिस्सों संसद की भवन की अजरबैजान और जॉर्जिया में फिल्माई गई थी। अब तक की निर्माताओं ने सेट के लिए चार करोड़ से अधिक खर्च किए हैं। सरदार को 21 अक्टूबर 2022 को दिवाली की पूर्व संध्या पर शिव कार्तिकेयन के राजकुमार के साथ रिलीज़ किया गया था, जिसकी आधिकारिक घोषणा कार्तिक के जन्मदिन पर की गई कि तमिलनाडु के क्षेत्र के लिए फ़िल्म की वितरण अधिकार रेड के जाइंट मूवीज़ के द्वारा हासिल किए गए थे। तेलुगु कर्नाटक क्षेत्र के वितरण अधिकार एवी मीडिया की कंसल्टेंट्स के द्वारा हासिल किए गए। फिल्म की नाटक पक्षधर स्ट्रीमिंग अधिकार आहा के द्वारा खरीदे गए थे। फिल्म की सैटेलाइट अधिकार शूटिंग से पहले ही कैलेंगनार की टीवी को बेचे गए थे। 18 नवंबर 2022 को स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म पर फिल्म का डिजिटल प्रीमियर हुआ। सरदार को आलोचकों से अत्यधिक की सकारात्मक समीक्षा मिली। द इंडियन एक्सप्रेस की शोभा गुप्ता ने द इंडियन एक्सप्रेस की किरुभाकर की पुरुषोत्तम ने पैंतीस पाँच की स्टार दिए और लिखा कि हालांकि जिस गति से फिल्म में चीज़ें आगे बढ़ती है, आप उन कमियों को भूल जाते हैं और माफ़ कर देती हैं। पिंक विला की तन्मय शर्मा ने फिल्म की रेटिंग पैंतीस पाँच दी और लिखा, कुल मिलाकर कि सरदार निश्चित के रूप से इस त्यौहार सीजन में हिट है और कुछ ऐसा जिसे हर दर्शकों बड़े पर्दे पर देखना पसंद करेगा। सिनेमा एक्सप्रेस की अविनाश रामचंद्रन ने पाँच में से पैंतीस स्टार रेटिंग दी और लिखा कि हमें एक प्रकार की फ्रेंचाइजी का वादा करने का मिथुन की प्रवृत्ति ज्ञात है और सरदार के साथ उन्होंने निश्चित के रूप से उस वादे को पूरा करने की क्षमता वाली एक फिल्म दी है। एम इस फिल्म को पैंतीस रेटिंग दी और लिखा, सरदार एक की सॉलिड जासूसी फिल्म है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं कुछ कम नहीं। फर्स्ट पोस्ट की प्रियंका सुंदर फिल्म को पाँच में से तीन रेटिंग दी और लिखा, एक जासूसी फिल्म अगर वर्तमान में सेट है तो उसे स्टाइलिश सर्व और स्किल होना चाहिए। चूंकि सरदार आंशिक रूप से अस्सी के दशक पर आधारित है, इसलिए फिल्म में स्टंट अधिक क्रूर है और शारीरिक रूप से अंतरंग। द हिंदू के श्रीवास्तव एस ने लिखा कि कार्ति का इस सामान्य और संदेश भारी थ्रिलर में मनोरंजक की इंडिया टुडे के जानकी ने पाँच में से पच्चीस स्टार की रेटिंग दी और इसे एक मजबूत मूल विचार के साथ एक ठोस फिल्म कहा, जहां वह कुछ चूक के साथ फिल्म देखने की लायक बनती है। बिहाइंड वुड्स के लिए एक आलोचक फिल्म को पाँच में से तीन रेटिंग दी और लिखा कि कार्ति ने एक और हिट फिल्म के साथ साबित कर दिया कि वह बॉक्स ऑफिस पर एक भरोसेमंद स्टार है जो आपके त्यौहार की जरूरत को पूरा कर देगा। द न्यूज मिनट की सौम्या राजेंद्रन ने पंद्रह पाँच स्टार की रेटिंग दी और लिखा, फिल्म समय अवधि में चल रही है, एक देश से दूसरे देश में स्थानांतरित होती है और हमारे दिमाग में जानकारी के लिए ही जानकारी के डालने की अपनी महत्वाकांक्षा से कभी नहीं थकी थी। सत्ताईस अक्टूबर 2022 को आयोजित फिल्म की सफलता बैठक में प्रोडक्शन हाउस की द्वारा ही फिल्म के सीक्वल की आधिकारिक की घोषणा की गई। इसे अस्थायी के रूप से सरदार ने नाम दिया था कि Karthi के लिए ही एक दूसरे की द की एक की और कार्तिक की जन्म कार्तिक शिव कुमार का जन्म 25 मई उन्नीस सौ सतहत्तर को मद्रास, अब चेन्नई, तमिलनाडु की भारत में हुआ था। उन्होंने अपनी प्रारंभिक और माध्यमिक स्कूल शिक्षा सेंट की बाला भवन और सिटी बेंडे की Anglo Indian higher secondary school Chennai से पूरी की। उन्होंने क्रिश्चियन इंजीनियरिंग कॉलेज चेन्नई की मैकेनिकल इंजीनियरिंग में स्नातक की डिग्री प्राप्त की स्नातक की। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं साउथ की सुपरस्टार Karthi की करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है सरदार। तो दोस्तों, अगर आप भी Karthi की फ़ैन हो और अगर आप sardar movie को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को budget and box office collection को जानना चाहते हो तो इस video में अंत तक जरूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। सर, सर, सरदार अनुवादित की चीख 2022 की भारतीय तमिल भाषा की जासूसी एक्शन थ्रिलर फिल्म है जो पीएस की मिथरान के द्वारा लिखित और निर्देशित है। आर एस की लक्ष्मण कुमार के द्वारा उनकी प्रोडक्शन बैनर की प्रिंस पिक्चर्स के तहत निर्मित है। फिल्म में Karthi दोहरी भूमिका में साथ ही राशि खन्ना, राजिशा विजयन, चंकी पांडे, लैला तृतीय की मुनि संकात, अविनाश योगी सेतु और बालाजी की शक्तिवेल भी प्रमुख की भूमिका में हैं। संगीत जीवी प्रकाश कुमार की द्वारा रचा गया था। छायांकन जार्सी की विलियम्स की द्वारा किया गया था और रूबिन की द्वारा निष्पादन किया गया था। यह फिल्म हिंदी फिल्म अभिनेता चंकी पांडे की पहली फिल्म और लैला की तमिल सिनेमा में वापसी का प्रस्ताव है। और मुख्य फोटोग्राफी अप्रैल 2021 में शुरू हुई और चेन्नई, मुंबई, मैसूर की अजरबैजान और जॉर्जिया की स्थानों में सरदार को दिवाली सप्ताह से पहले ही 21 अक्टूबर 2022 को नाटकीय रूप से रिलीज किया गया था, जिसे समीक्षकों और दर्शकों के अत्यधिक ही सकारात्मक की समीक्षा मिली और समीक्षाओं और व्यावसायिक रूप से सफल रही। सरदार ने दुनिया भर में दस से तीन पचास करोड़ यूएस की तेरह मिलियन से अधिक की कमाई की। यह 2022 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली तमिल फिल्मों से एक है। फिल्म को मुख्य कलाकारों के साथ एक सीक्वल की विकसित किया जा रहा है। इंस्पेक्टर विजय प्रकाश अपनी ही प्रतिष्ठा बनाने के लिए जुनूनी है, जो उनके फरार पिता की चंद्र बोस की पूर्व जासूस, जिन्हें बत्तीस साल पहले ही राष्ट्रीय गद्दार करार दिया गया था, के कारण धूमिल हो गई थी, जिसकी परिणामस्वरूप विजय को छोड़कर उनके पूरे परिवार ने शर्म के कारण आत्महत्या कर ली। अपमान एक ही उदार पुलिस की अधिकारी की पवाडासामी को लुभाने की बहुत कोशिश करते हैं।
शालिनी शालिनी अदालत में सामाजिक कार्यकर्ता समीरा थॉमस का प्रतिनिधित्व करती है, जो पूर्व एनएसए की एक निजी जल पैकेजिंग कंपनी के द्वारा संचालित की परियोजना वन की इंडिया वन पाइपलाइन के खिलाफ याचिका दायर कर रही है। अधिकारी महाराज राठौर इस परियोजना से पूरे भारत में पीने योग्य पानी की आपूर्ति को एकीकृत और नियंत्रित करने की उम्मीद है। अदालत ने उनकी याचिका स्वीकार करने से इनकार कर दिया, जबकि समीरा को व्हील चेयर पर बैठे विक्टर के विक्टर से मिलने का मौका मिलता है, जो उसकी उद्देश्य को साझा करता है। समीरा राजाजी भवन में एक विरोध प्रदर्शन का आयोजन करती है, जबकि विजय को पता चलता है कि उन्नीस सौ अस्सी की दशक की रॉ एजेंटों के बारे में जानकारी वाली एक उच्च की वर्गीकृत फ़ाइल राजाजी भवन से चोरी हो गई। यह सोचते हुए कि समीरा ने फ़ाइल को चुरा ली है, विजय उसके घर जाता है और पिता के उसका बेटा तिमोथी उर्फ़ टिमी अकेले बेकरी से ऑर्डर ले रहा है। विजय टिमी को समीरा को ढूँढने के लिए जाता है, जिसका पता बेकरी में पता चलता है कि लेकिन उसे पता चलता है कि उसे गुमराह किया गया था क्योंकि समीरा ने अपनी स्मार्ट वॉच बेकरी को कूड़ेदान में फेंक दी थी। विजय समीरा की परिचित डा की कुप्पुसामी से मिलता है, जिससे उसे पता चलता है कि समीरा गलत इरादे नहीं पाल रही थी और टीमी को स्कारकाइडोसिस का पता चला है कि पुलिस को समीरा की लाश मिली और उसकी मौत को आत्महत्या माना गया और फ़ाइल चुराने के लिए उसे राष्ट्रीय गद्दार घोषित किया गया और संदेह है कि उसने इसे बेच दिया है। विजय पर इस विश्वास करने से इनकार कर देता है और अपनी जाँच जारी रखते है और मानता है कि समीरा का अपहरण कर लिया गया था और उसे क्लोरीनीकरण टैंक में डुबो की दिया गया था क्योंकि उसने सरदार के बारे में बताने से इनकार कर दिया था। विजय टीमी को एक पत्र पोस्ट करने में मदद करता है और समीरा की लैपटॉप तक पहुँचता है, जिसमें उसका एक video मिलता है, जिसमें वह समझाती है कि निजी कंपनियों के द्वारा बेचे जाने वाले प्लास्टिक की बोतलों में पानी सूरज की रोशनी के संपर्क में आने के कारण जहरीला पानी पैदा करता है और वन इंडिया वन पाइपलाइन के पीछे का इरादा अधिकारी की स्थापित करना है। भारत में जल आपूर्ति विजय और शालिनी को पता चलता है कि समीरा को अगले ही दिन एक रेलवे प्लेटफार्म पर एजेंट की करामपामपूची से मिलना है।
जिसने उसे राजाजी भवन में गुप्त स्थान के बारे में बताया और उसे वहां तक पहुंचने के लिए एक चाबी दी थी। वे मंच पर जाती है और एजेंट को ढूंढते हैं जो सृष्टि की गलत व्याख्या करके भागने की कोशिश करता है, लेकिन विजय उसका पीछा करता है। हालांकि एक ही अज्ञात व्यक्ति अंत उसे एक दुर्घटना में मार डालता है। विजय अपना सामान सुरक्षित करते हैं और एक ही पता ढूंढता है कि जिस पर टीमी ने अपनी मृत्यु से पहले समीरा के निर्देशानुसार के पत्र पोस्ट किया था। यह पत्र बांग्लादेश की चटगांव की जेल में पहुंचता है, जहां एक ही रहस्यमय बुजुर्ग व्यक्ति को खो रहा गया है, जिसे बत्तीस साल पहले ही बांग्लादेश के तट रक्षक ने बंदी बना लिया था और उसकी पहचान अज्ञात कोड रेड नामक पत्र के माध्यम से एक कोड की व्याख्या करने पर जेल प्रहरी से संपर्क करते हैं कि हैजिजेंस रा को एहसास हो गया कि सरदार बांग्लादेश में है। रा के प्रमुख चंद्र मोहन बांग्लादेश जाते हैं और जेल के गुंडों से पत्र को सरदार से छिपाकर रखने का अनुरोध करते हैं। राठौड़ को यह समझाया आ गया है और उन्होंने एनआईए से संपर्क किया कि और उन्हें निर्देश किया कि सरदार को जेल के वार्डन के द्वारा मार दिया जाए। हालांकि एक जेल प्रहरी ने सरदार को उस पत्र के बारे में बता दिया कि जिसकी परिणामस्वरूप वह जेल से भाग गया। विजय एक खंडहर को हो चुके पेट्रोल बंक पर पहुंचता है, जिसके बारे में वह करामूची के सामान के माध्यम से समझाता है और एक गुप्त सुरंग की ढूंढता है जो उसे एक फाइल तक ले जाती है। एक हत्यारा फाइल को पुनः प्राप्त करने के इरादे से विजय पर हमला करता है, लेकिन वह हत्यारे को हराने में सफल हो जाता है और फाइल को सुरक्षित कर लेता है। विजय और शालिनी फाइल देखते हैं और सरदार की कहानी के बारे में सीखते हैं। उन्नीस सौ पचासी में चंद्र बोस, जो एक किराया एजेंट थे जिन्हें सरदार कहा जाता था, कि अपने संयुक्त परिवार के साथ रहकर नाटक करती थी। उसकी चचेरी बहन इंद्रानी उस पर क्रश रखती है और उसकी व्यस्तता को समझ और उसकी समझौता के लिए ही छिपाकर व्यवसाय की समझाती है, लेकिन उसके लिए छिपाकर रखने का फैसला करती है। उसे शादी कर लेती है। सीमा पर एक झील के प्रदूषित होने के बाद सरदार को उसके ही परीक्षण राठौड़ और एजेंट विक्टर के द्वारा भारत पाकिस्तान सीमा पर पाकिस्तान सेना के एक शिविर में घुसपैठ करके प्रतिद्वंदी की साजिश की व्याख्या करने के मिशन पर सौंपा गए सरदार एक विस्फोट के कारण घायल होने के कारण खुद को स्थानीय निवासी बताते हैं और सेना के अधिकारी उसे इलाज के लिए शिविर में ले जाते हैं, जहां वह अधिकारियों को हरा देता है और खुद को उनमें से एक के रूप में बदल देता है। वह एक तस्वीर और चीनी भाषा में लिखी फाइल की एक टाइप लिखित प्रति के साथ शिविर से भाग जाता है। सरदार की मुलाकात कॉकरोच नाम की एक एजेंट से होती है, जिसे चीन वन इंडिया वन पाइपलाइन के माध्यम से भारत में पानी आपूर्ति को नियंत्रित करने की साजिश रचता है और अपनी साजिश के तहत पाकिस्तान के माध्यम से पानी को जहरीला बना देता है और लोगों को पैकेज्ड पानी खरीदने और पाइपलाइन परियोजना को स्वीकार करने के लिए प्रेरित करता है। सरदार ने समझाया कि लॉफिंग ब्रदर नाम का एक व्यक्ति चीन को उनकी मिशन में मदद कर रहा है। राठौर और विक्टर ने लॉफिंग की ब्रदर का पता लगाने के लिए सरदार को तैनात किया, जबकि सरदार और इंदिरा का एक बेटा विजय है और सरदार को पता चलता है कि राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार पीके अब्राहम लॉफिंग ब्रदर है और राठौर को सूचित करते हैं कि अब्राहम को ख़त्म करने और गछार के रूप में ब्रांडेड होने की होने की पेशकश करते हैं, जब तक कि राठौड़ अब्राहम के इरादों को साबित नहीं कर देता। लालच में डूबा राठौड़ अब्राहम को ख़त्म करने के लिए सहमत हो जाता है और सरदार को स्थायी के रूप से गछार करना देने के और पैसे के लिए चीन को उसके मिशन में शामिल करने की साजिश रचता है। सरदार ने इब्राहिम की अपहरण किया और उसकी हत्या कर दी। एक फ़ोन कॉल पर सरदार ने राठौर से अपने ही पिता को सच्चाई बताने की अनुरोध किया, क्योंकि राठौर एक गछार के पिता के रूप में बुलाए जाने को सहन नहीं कर सके। सरदार ने जानबूझकर अपने कई पासपोर्ट उजागर करके खुद को बांग्लादेश तटरक्षक के द्वारा गिरफ्तार कर लिया है। इस बीच राठौर ने चीन के इरादों को साबित करने वाली सभी सबूतों को नष्ट कर दिया और अपने पद से इस्तीफा देकर सरदार के परिवार उनकी अनुरोध को अनुसार की सूचित नहीं किया। परिवार जाहिर तौर पर इन दोनों को एक गछार को आश्रय देने के लिए शर्मिंदा है। विजय को छोड़कर खुद को फांसी लगा लेता है, जबकि राठौर अपने प्रोजेक्ट चीन के साथ हाथ मिलाता है। वन इंडिया वन पाइपलाइन की कार्यवाहना के लिए ही वन इंडिया पाइपलाइन की कार्यान्वयन की को समझाता है और क्रोधित हो जाता है कि पावाडासामी की सरदार को लालच देने के लिए विजय को पकड़ने में रा की मदद करके अपने कर्तव्यों को पालन करता है, जबकि शालिनी विक्टर के पास जाती है जो टीमी को आश्रय दे रहा है। चंद्र मोहन ने विक्टर और टीमी को सुरक्षित रखने और मुख्यालय में लाने के आदेश दिया और उनकी आदेशों को लागू किया गया कि हालाँकि उन्हें पता चलता है कि सरदार ने खुद को विक्टर के रूप में प्रच्छन्न किया था, जबकि शालिनी ने विक्टर को मृत पाया और एक हथियारों को अलमारी में बांधा हुआ पाया। सरदार अन्य एजेंटों को हरा देता है और अपनी उंगलियों को निशान के माध्यम से तिजोरी तक पहुँचने के लिए एक एजेंट की उंगली काटकर टीमी के साथ तिजोरी में घुसपैठ करता है। रा एजेंट सरदार को पकड़ने का असफल प्रयास करती है, जबकि सरदार का महाराज से टकराव होता है, जो बताता है कि उसने सरदार को पूरे परिवार को गला घोंटकर मार डाला, क्योंकि इंदिरा ने इब्राहिम को ख़त्म करने के बारे में बातचीत सुन ली थी। रेडिया ने फिक्र फ्रीक्वेंसी तक पहुंचकर सरदार के पिता को सच्चाई बताने की कोशिश की। बाद में उसने इसे हत्या का आत्महत्या के रूप में दे दिया और विजय को गछार का बेटा होने का सामाजिक कलंक झेलने के लिए छोड़ दिया। विजय यह सुनता है और क्रोधित हो जाता है कि सरदार सोडियम से भरा एक ट्रक लेता है और जल संयंत्र में पाइपलाइनों को विस्फोट करने के इरादे से टीमी के साथ भाग जाता है। सरदार की योजना को समझाते हुए राठौर उसे रोकने के लिए जल के संयंत्र की ओर जाते हैं और सरदार को मारने के लिए गार्डों को तैनात करता है, लेकिन सरदार उन्हें हरा देता है और ट्रक के साथ संयंत्र में घुस जाता है और टीमी को विस्फोट से बचने के लिए संयंत्र से बाहर जाने के लिए कहता है। विजय प्लाट पहुँचता है और टीमी से सरदार की योजना का पता चल लगाता है कि और उसे सफलतापूर्वक आयोजित करने में मदद करता है। सरदार सोडियम के ट्रक में पानी में फेंक देता है और सफलतापूर्वक की पाइपलाइनों को नष्ट कर देता है और राठौर को मार डालता है और अंत विजय से मिलता है जो उसके गुणों को उजागर करने का इरादा रखता है। लेकिन सरदार रुक जाता है क्योंकि अगर राठौर की साजिशों का पर्दाफाश हो जाता तो जनता सरकार पर अपना भरोसा खो देगी और चली जाएगी। निर्दोष साबित हुई कि समीरा वन इंडिया वन पाइपलाइन को रद्द कर दिया गया, जबकि सरदार को ज़िंदा न पकड़ जाने के कारण विजय को पुलिस बल से निलंबित कर दिया गया। चंद्रमोहन ने विजय को बताया कि वह वही था जिसने पुलिस बल से उसके निलंबित की साजिश रची थी और विजय की विजय को रा में एजेंट के रूप में भर्ती किया था और उसे आगेट को नाम देकर कंबोडिया में एक मिशन पर नियुक्त किया था।
और अक्टूबर 2020 में सूत्रों ने दावा किया कि कार्ति को पीएस की मिथुन के द्वारा निर्देशित नई फ़िल्म में अभिनय करने की सूचना है, जिन्होंने विशाल की इरुम्बु थुराई 2018 और सिंह कार्तिकेयन की हीरो 2019 का निर्देशन किया था। फ़िल्म की आधिकारिक घोषणा चौदह नवंबर 2020 को दिवाली पर क्रोप्रिंस पिक्चर्स में पूजा के अवसर पर की गई। अप्रैल 2021 में राशि खन्ना को कार्तिक के साथ अभिनय करने के लिए मुख्य अभिनेत्री के रूप में घोषित किया गया था। साथ ही सिमरन को फ़िल्म में एक सामाजिक कार्यकर्ता की भूमिका निभाने के लिए हिलाने की भूमिका निभाने के लिए साइन किया गया था। निर्माताओं ने घोषणा चंकी पांडे को फ़िल्म में प्रतिद्वंदी के रूप में लिया गया, जो तमिल सिनेमा में उनकी पहली फ़िल्म है। मई में राजिशा की विजयन को दूसरी मुख्य अभिनेत्री के रूप में घोषित किया गया। मार्च में सिमरन ने अपने बैठने के शेड्यूल की टकराव के कारण इस परियोजना को छोड़ दिया कि इसके बजाय अभिनेत्री लैला ने उसी महीने इस परियोजना पर हस्ताक्षर किए कि सोलह साल की ब्रेक के बाद वह सिनेमा उद्योग में वापसी कर रही है। फिर पहले दिन की शूटिंग 26 अप्रैल 2021 को शुरू की गई। उन्नीस महामारी की दूसरी लहर के कारण चेन्नई में दो दिन की शूटिंग के बाद 29 अप्रैल 2021 को शूटिंग रोक दी गई। शूटिंग 9 जनवरी 2022 को फिर से शुरू। निर्माताओं ने 2 अक्टूबर का सेट बनाया। इस बीच सेट पर फ़िल्म की प्रमुख हिस्से को शूट करने की योजना बनाई। राशि खन्ना 5 फरवरी 2022 की सेट पर शामिल होगी और दूसरा शेड्यूल 19 मार्च 2022 को शुरू होगा। उनके हिस्से को बारह दिनों तक चेन्नई, मुंबई और मैसूर में फिल्माया गया। चंकी पांडे की आधिकारिक हिस्सों संसद के भवन की अजरबैजान और जॉर्जिया में फिल्माई गई थी। अब तक की निर्माताओं ने सेट के लिए चार करोड़ से अधिक खर्च किए हैं। सरदार को 21 अक्टूबर 2022 को दिवाली की पूर्व संध्या पर शिव कार्तिकेयन के राजकुमार के साथ रिलीज़ किया गया था, जिसकी आधिकारिक घोषणा कार्तिक के जन्मदिन पर की गई कि तमिलनाडु के क्षेत्र के लिए फ़िल्म की वितरण अधिकार रेड के जाइंट मूवीज़ के द्वारा हासिल किए गए थे। तेलुगु कर्नाटक क्षेत्र के वितरण अधिकार एवी मीडिया की कंसल्टेंट्स के द्वारा हासिल किए गए। फ़िल्म की नाटक पक्षधर स्ट्रीमिंग अधिकार आहा के द्वारा खरीदे गए थे। फ़िल्म की सैटेलाइट अधिकार शूटिंग से पहले ही तेलंगाना की टीवी को बेचे गए थे। 18 नवंबर 2022 को स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म पर फ़िल्म का डिजिटल प्रीमियर हुआ। सरदार को आलोचकों से अत्यधिक की सकारात्मक समीक्षा मिली। द इंडियन एक्सप्रेस की शोभा गुप्ता ने द इंडियन एक्सप्रेस की किरुभाकर की पुरुषोत्तम ने पैंतीस पाँच की स्टार दिए और लिखा कि हालाँकि जिस गति से फिल्म में चीज़ें आगे बढ़ती है, आप उन कमियों को भूल जाते हैं और माफ़ कर देती हैं। पिंक विला की तन्मय शर्मा ने फिल्म की रेटिंग पैंतीस पाँच दी और लिखा, कुल मिलाकर कि सरदार निश्चित के रूप से इस त्यौहार सीजन में हिट है और कुछ ऐसा जिसे हर दर्शकों बड़े पर्दे पर देखना पसंद करेगा। सिनेमा एक्सप्रेस की अविनाश रामचंद्रन ने पाँच में से पैंतीस स्टार रेटिंग दी और लिखा कि हमें एक प्रकार की फ्रेंचाइजी का वादा करने का मिथुन की प्रवृत्ति ज्ञात है और सरदार के साथ उन्होंने निश्चित के रूप से उस वादे को पूरा करने की क्षमता वाली एक फिल्म दी है। एम इस फिल्म को पैंतीस रेटिंग दी और लिखा, सरदार एक की सॉलिड जासूसी फिल्म है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं कुछ कम नहीं। फर्स्ट पोस्ट की प्रियंका सुंदर फिल्म को पाँच में से तीन रेटिंग दी और लिखा, एक जासूसी फिल्म अगर वर्तमान में सेट है तो उसे स्टाइलिश, शार्प और स्किल होना चाहिए। चूँकि सरदार आंशिक रूप से अस्सी के दशक पर आधारित है, इसलिए फिल्म में स्टंट अधिक क्रूर है और शारीरिक रूप से अंतरंग। द हिंदू के श्रीवास्तव एस ने लिखा कि कार्ति का इस सामान्य और संदेश भारी थ्रिलर में मनोरंजक की इंडिया टुडे के जानकी ने पाँच में से पच्चीस स्टार की रेटिंग दी और इसे एक मजबूत मूल विचार के साथ एक ठोस फिल्म कहा, यह वह कुछ चूक के साथ फिल्म देखने की लायक बनती है। बिहाइंड वुड्स के लिए एक आलोचक फिल्म को पाँच में से तीन रेटिंग दी और लिखा कि कार्ति ने एक और हिट फिल्म के साथ साबित कर दिया कि वह बॉक्स ऑफिस पर एक भरोसेमंद स्टार है जो आपके त्यौहार की जंत को पूरा कर देगा। द न्यूज मिनट की सौम्या राजेंद्रन ने पंद्रह पाँच स्टार की रेटिंग दी और लिखा, फिल्म समय अवधि में चल रही है, एक देश से दूसरे देश में स्थानांतरित होती है और हमारे दिमाग में जानकारी के लिए ही जानकारी के डालने की अपनी महत्वाकांक्षा से कभी नहीं थकी थी। सत्ताईस अक्टूबर 2022 को आयोजित फिल्म की सफलता बैठक में प्रोडक्शन हाउस की द्वारा ही फिल्म के सीक्वल की आधिकारिक घोषणा की गई। इसे अस्थायी के रूप से सरदार ने नाम दिया था कि कार्तिक के लिए ही एक दूसरे की द की एक की और कार्तिक की जन्म कार्तिक शिव कुमार का जन्म 25 मई उन्नीस सौ सतहत्तर को मद्रास, अब चेन्नई, तमिलनाडु की भारत में हुआ था। उन्होंने अपनी प्रारंभिक और माध्यमिक स्कूल शिक्षा सेंट के बाला भवन और सेंट बेंडे की Anglo Indian higher secondary school Chennai से पूरी की। उन्होंने क्रिश्चियन इंजीनियरिंग कॉलेज चेन्नई की मैकेनिकल इंजीनियरिंग में स्नातक की डिग्री प्राप्त की स्नातक की। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं साउथ की सुपरस्टार कार्तिक की करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है सरदार। तो दोस्तों, अगर आप भी कार्तिक की फ़ैन हो और अगर आप Sardar movie को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को budget and box office collection को जानना चाहते हो तो इस video में अंत तक जरूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। सर, सर, सरदार अनुवादित की चीख 2022 की भारतीय तमिल भाषा की जासूसी एक्शन थ्रिलर फिल्म है जो पीएस की मिथरान के द्वारा लिखित और निर्देशित है। आर एस की लक्ष्मण कुमार के द्वारा उनकी प्रोडक्शन बैनर की प्रिंस पिक्चर्स के तहत निर्मित है। फिल्म में कार्ति दोहरी भूमिका में साथ ही राशि खन्ना, राजिशा विजयन, चंकी पांडे, लैला तृतीय की मुनि संकात, अविनाश योगी सेतु और बालाजी की शक्तिवेल भी प्रमुख की भूमिका में है। संगीत जीवी प्रकाश कुमार की द्वारा रचा गया था। छायांकन जार्सी की विलियम्स की द्वारा किया गया था और रूबिन की द्वारा निष्पादन किया गया था। यह फिल्म हिंदी फिल्म अभिनेता चंकी पांडे की पहली फिल्म और लैला की तमिल सिनेमा में वापसी का प्रस्ताव है। और मुख्य फोटोग्राफी अप्रैल 2021 में शुरू हुई और चेन्नई, मुंबई, मैसूर की अजरबैजान और जॉर्जिया की स्थानों में सरदार को दिवाली सप्ताह से पहले ही 21 अक्टूबर 2022 को नाटकीय रूप से रिलीज किया गया था, जिसे समीक्षकों और दर्शकों के अत्यधिक सकारात्मक समीक्षा मिली और समीक्षाओं और व्यावसायिक रूप से सफल रही। सरदार ने दुनिया भर में दस से तीन पचास करोड़ यूएस की तेरह मिलियन से अधिक की कमाई की। यह 2022 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली तमिल फिल्मों से एक है। फिल्म को मुख्य कलाकारों के साथ एक सीक्वल की विकसित किया जा रहा है। इंस्पेक्टर विजय प्रकाश अपनी ही प्रतिष्ठा बनाने के लिए जुनूनी है, जो उनके फरार पिता की चंद्रा बोस की पूर्व जासूस, जिन्हें बत्तीस साल पहले ही राष्ट्रीय गद्दार करार दिया गया था, के कारण धूमिल हो गई थी, जिसकी परिणामस्वरूप विजय को छोड़कर उनके पूरे परिवार ने शर्म के कारण आत्महत्या कर ली। अपमान एक ही उदार पुलिस की अधिकारी की पवाडासामी को लुभाने की बहुत कोशिश करता है। शालिनी शालिनी अदालत में सामाजिक कार्यकर्ता समीरा थॉमस का प्रतिनिधित्व करती है, जो पूर्व एनएसए की एक निजी जल पैकेजिंग कंपनी के द्वारा संचालित की परियोजना वन की इंडिया वन पाइपलाइन के खिलाफ याचिका दायर कर रही है। अधिकारी महाराज राठौर इस परियोजना से पूरे भारत में पीने योग्य पानी की आपूर्ति को एकीकृत और नियंत्रित करने की उम्मीद है। अदालत ने उनकी याचिका स्वीकार करने से इनकार कर दिया।
जबकि समीरा को व्हील चेयर पर बैठे विक्टर के विक्टर से मिलने का मौका मिलता है, जो उसकी उद्देश्य को साझा करता है। समीरा राजाजी भवन में एक विरोध प्रदर्शन का आयोजन करती है, जबकि विजय को पता चलता है कि उन्नीस सौ अस्सी की दशक की रॉ एजेंटों के बारे में जानकारी वाली एक उच्च की वर्गीकृत फ़ाइल राजाजी भवन से चोरी हो गई। यह सोचते हुए कि समीरा ने फ़ाइल को चुरा ली है, विजय उसके घर जाता है और पिता के उसका बेटा तिमोथी उर्फ़ टिमी अकेले बेकरी से ऑर्डर ले रहा है। विजय टिमी को समीरा को ढूँढने के लिए जाता है, जिसका पता बेकरी में पता चलता है कि लेकिन उसे पता चलता है कि उसे गुमराह किया गया था क्योंकि समीरा ने अपनी स्मार्ट वॉच बेकरी को कूड़ेदान में फेंक दी थी। विजय समीरा के परिचित डा की कुप्पुसामी से मिलता है, जिससे उसे पता चलता है कि समीरा गलत इरादे नहीं पाल रही थी और टीमी को सारकॉइडोसिस का पता चला है कि पुलिस को समीरा की लाश मिली और उसकी मौत को आत्महत्या माना गया और फ़ाइल चुराने के लिए उसे राष्ट्रीय गद्दार घोषित किया गया और संदेह है कि उसने इसे बेच दिया है। विजय पर इस विश्वास करने से इनकार कर देता है और अपनी जाँच जारी रखते है और मानता है कि समीरा का अपहरण कर लिया गया था और उसे क्लोरीनीकरण टैंक में डुबो की दिया गया था, क्योंकि उसने सरदार के बारे में बताने से इनकार कर दिया था। विजय टीमी को एक पत्र पोस्ट करने में मदद करता है और समीरा की लैपटॉप तक पहुँचता है, जिसमें उसका एक वीडियो मिलता है, जिसमें वह समझाती है कि निजी कंपनियों के द्वारा बेचे जाने वाले प्लास्टिक की बोतलों में पानी सूरज की रोशनी के संपर्क में आने के कारण जहरीला पानी पैदा करता है और वन इंडिया वन पाइपलाइन के पीछे का इरादा अधिकारी की स्थापित करना है। भारत में जल आपूर्ति विजय और शालिनी को पता चलता है कि समीरा को अगले ही दिन एक रेलवे प्लेटफार्म पर एजेंट की करामपामपूची से मिलना है, जिसने उसे राजाजी भवन में गुप्त स्थान के बारे में बताया और उसे वहाँ तक पहुँचने के लिए एक चाबी दी थी। वे मंच पर जाती है और एजेंट को ढूंढते हैं जो स्थिति की गलत व्याख्या करके भागने की कोशिश करता है, लेकिन विजय उसका पीछा करता है। हालाँकि एक ही अज्ञात व्यक्ति अंत उसे एक दुर्घटना में मार डालता है। विजय अपना सामान सुरक्षित करते हैं और एक ही पता ढूंढता है कि जिस पर टीमी ने अपनी मृत्यु से पहले समीरा के निर्देशानुसार के पत्र पोस्ट किया था।
यह पत्र बांग्लादेश की चटगांव की जेल में पहुंचता है, जहां एक ही रहस्यमय बुजुर्ग व्यक्ति को खो रहा गया है, जिसे बत्तीस साल पहले ही बांग्लादेश के तट रक्षक ने बंदी बना लिया था और उसकी पहचान आज्ञात कोड रेड नामक पत्र के माध्यम से एक कोड की व्याख्या करने पर जेल प्रहरी से संपर्क करते हैं कि हैजिजेंस रा को एहसास हो गया कि सरदार बांग्लादेश में है। रा के प्रमुख चंद्र मोहन बांग्लादेश जाते हैं और जेल के गुंडों से पत्र को सरदार से छिपाकर रखने का अनुरोध करते हैं। राठौड़ को यह समझाया आ गया है और उन्होंने एनआईए से संपर्क किया कि और उन्हें निर्देश किया कि सरदार को जेल के वार्डन की द्वारा मार दिया जाए। हालांकि एक जेल प्रहरी ने सरदार को उस पत्र के बारे में बता दिया कि जिसकी परिणामस्वरूप वह जेल से भाग गया। विजय एक खंडहर को हो चुके पेट्रोल बंक पर पहुंचता है, जिसके बारे में वह करामूची के सामान के माध्यम से समझाता है और एक गुप्त सुरंग की ढूंढता है जो उसे एक फाइल तक ले जाती है। एक हत्यारा फाइल को पुनः प्राप्त करने के इरादे से विजय पर हमला करता है, लेकिन वह हत्यारे को हराने में सफल हो जाता है और फाइल को सुरक्षित कर लेता है। विजय और शालिनी फाइल देखते हैं और सरदार की कहानी के बारे में सीखते हैं। उन्नीस सौ पचासी में चंद्र बोस, जो एक किराया एजेंट थे जिन्हें सरदार कहा जाता था, कि अपने संयुक्त परिवार के साथ रहकर नाटक करते थे। उसकी चचेरी बहन इंद्रानी उस पर क्रश रखती है और उसकी व्यस्तता को समझ और उसकी समझौता के लिए ही छिपाकर व्यवसाय की समझाती है, लेकिन उसके लिए छिपाकर रखने का फैसला करती है। उसे शादी कर लेती है। सीमा पर एक झील के प्रदूषित होने के बाद सरदार को उसके ही परीक्षक राठौड़ और एजेंट विक्टर के द्वारा भारत पाकिस्तान सीमा पर पाकिस्तान सेना के एक शिविर में घुसपैठ करके प्रतिद्वंदी की साजिश की व्याख्या करने के मिशन पर सौंपा गया। सरदार एक विस्फोट के कारण घायल होने के कारण खुद को स्थानीय निवासी बताता है और सेना के अधिकारी उसे इलाज के लिए शिविर में ले जाते हैं, जहां वह अधिकारियों को हरा देता है और खुद को उनमें से एक के रूप में बदल देता है। वह एक तस्वीर और चीनी भाषा में लिखी फाइल की एक टाइप लिखित प्रति के साथ शिविर से भाग जाता है। सरदार की मुलाकात कॉकरोच नाम की एक एजेंट से होती है, जिसे चीन वन इंडिया वन पाइपलाइन के माध्यम से भारत में पानी आपूर्ति को नियंत्रित करने की साजिश रचता है और अपनी साजिश के तहत पाकिस्तान के माध्यम से पानी को जहरीला बना देता है और लोगों को पैकेज्ड पानी खरीदने और पाइपलाइन परियोजना को स्वीकार करने के लिए प्रेरित करता है।
सरदार ने समझाया कि लॉफिंग ब्रदर नाम का एक व्यक्ति चीन को उनकी मिशन में मदद कर रहा है। राठौर और विक्टर ने लॉफिंग की ब्रदर का पता लगाने के लिए सरदार को तैनात किया, जबकि सरदार और इंदिरा का एक बेटा विजय है और सरदार को पता चलता है कि राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार पीके अब्राहम लॉफिंग ब्रदर है और राठौर को सूचित करते हैं कि अब्राहम को ख़त्म करने और गछार के रूप में ब्रांडेड होने की होने की पेशकश करते हैं, जब तक कि राठौड़ अब्राहम के इरादों को साबित नहीं कर देता। लालच में डूबा राठौड़ अब्राहम को ख़त्म करने के लिए सहमत हो जाता है और सरदार को स्थायी के रूप से गछार करना देने के और पैसे के लिए चीन को उसके मिशन में शामिल करने की साजिश रचता है। सरदार ने इब्राहिम की अपहरण किया और उसकी हत्या कर दी। एक फ़ोन कॉल पर सरदार ने राठौर से अपने ही पिता को सच्चाई बताने की अनुरोध किया, क्योंकि राठौर एक गछार के पिता के रूप में बुलाए जाने को सहन नहीं कर सके। सरदार ने जानबूझकर अपने कई पासपोर्ट उजागर करके खुद को बांग्लादेश तट रक्षक के द्वारा गिरफ्तार कर लिया है। इस बीच राठौर ने चीन के इरादों को साबित करने वाली सभी सबूतों को नष्ट कर दिया और अपने पद से इस्तीफा देकर सरदार के परिवार उनकी अनुरोध को अनुसार की सूचित नहीं किया। परिवार जाहिर तौर पर इन दोनों को एक गछार को आश्रय देने के लिए शर्मिंदा है। विजय को छोड़कर खुद को फांसी लगा लेता है, जबकि राठौर अपने प्रोजेक्ट चीन के साथ हाथ मिलाता है। वन इंडिया वन पाइपलाइन की कार्यान्वयन के लिए ही वन इंडिया पाइपलाइन की कार्यान्वयन की को समझाता है और क्रोधित हो जाता है कि पवाड़ा स्वामी की सरदार को लालच देने के लिए विजय को पकड़ने में राह की मदद करके अपने कर्तव्यों को पालन करता है, जबकि शालिनी विक्टर के पास जाती है जो टीमी को आश्रय दे रहा है। चंद्र मोहन ने विक्टर और टीमी को सुरक्षित रखने और मुख्यालय में लाने की आदेश दिया और उनकी आदेशों को लागू किया गया कि हालांकि उन्हें पता चलता है कि सरदार ने खुद को विक्टर के रूप में प्रच्छन्न किया था, जबकि शालिनी ने विक्टर को मृत पाया और एक हत्यारों को अलमारी में बांधा हुआ पाया। सरदार अन्य एजेंटों को हरा देता है और अपनी उंगलियों को निशान के माध्यम से तिजोरी तक पहुंचने के लिए एक एजेंट की उंगली काटकर टीमी के साथ तिजोरी में घुसपैठ करता है। रा एजेंट सरदार को पकड़ने का असफल प्रयास करते हैं, जबकि सरदार का महाराज से टकराव होता है, जो बताता है कि उसने सरदार को पूरे परिवार को गला घोंटकर मार डाला।
क्योंकि इंदिरा ने इब्राहिम को ख़त्म करने के बारे में बातचीत सुन ली थी। रेडिया ने फिक्र फ्रीक्वेंसी तक पहुंचकर सरदार के पिता को सच्चाई बताने की कोशिश की। बाद में उसने इसे हत्या का आत्महत्या के रूप में दे दिया और विजय को गछार का बेटा होने का सामाजिक कलंक झेलने के लिए छोड़ दिया। विजय यह सुनता है और क्रोधित हो जाता है कि सरदार सोडियम से भरा एक ट्रक लेता है और जल संयंत्र में पाइपलाइनों को विस्फोट करने के इरादे से टीमी के साथ भाग जाता है। सरदार की योजना को समझाते हुए राठौर उसे रोकने के लिए जल के संयंत्र की ओर जाते हैं और सरदार को मारने के लिए गार्डों को तैनात करता है, लेकिन सरदार उन्हें हरा देता है और ट्रक के साथ संयंत्र में घुस जाता है और टीमी को विस्फोट से बचने के लिए संयंत्र से बाहर जाने के लिए कहता है। विजय प्लाट पहुंचता है और टीमी से सरदार की योजना का पता चल लगाता है कि और उसे सफलतापूर्वक आयोजित करने में मदद करता है। सरदार सोडियम के ट्रैक में पानी में फेंक देता है और सफलतापूर्वक की पाइपलाइनों को नष्ट कर देता है और राठौर को मार डालता है और अंत विजय से मिलता है जो उसके गुणों को उजागर करने का इरादा रखता है। लेकिन सरदार रुक जाता है क्योंकि अगर राठौर की साजिशों का पर्दाफाश हो जाता तो जनता सरकार पर अपना भरोसा खो देगी और चली जाएगी। निर्दोष साबित हुई कि समी रावण इंडिया वन पाइपलाइन को रद्द कर दिया गया, जबकि सरदार को जिंदा न पकड़ जाने के कारण विजय को पुलिस बल से निलंबित कर दिया गया। चंद्रमोहन ने विजय को बताया कि वह वही था जिसने पुलिस बल से उसके निलंबित की साजिश रची थी और विजय की विजय को रा में एजेंट के रूप में भर्ती किया था और उसे आगेट को नाम देकर कंबोडिया में एक मिशन पर नियुक्त किया था। और अक्टूबर 2020 में सूत्रों ने दावा किया कि कार्ति को पीएस की मिथुन के द्वारा निर्देशित नई फिल्म में अभिनय करने की सूचना है, जिन्होंने विशाल की इरुम्बु थुराई 2018 और सिंह कार्तिकेयन की हीरो 2019 का निर्देशन किया था। फिल्म की आधिकारिक घोषणा चौदह नवंबर 2020 को दिवाली पर क्रोपेंस पिक्चर्स में पूजा के अवसर पर की गई। अप्रैल 2021 में राशि खन्ना को कार्तिक के साथ अभिनय करने के लिए मुख्य अभिनेत्री के रूप में घोषित किया गया था। साथ ही सिमरन को फिल्म में एक सामाजिक कार्यकर्ता की भूमिका निभाने के लिए हिलाने की भूमिका निभाने के लिए साइन किया गया था। निर्माताओं ने घोषणा चंकी पांडे को फिल्म में प्रतिद्वंदी के रूप में लिया गया, जो तमिल सिनेमा में उनकी पहली फिल्म है। मई में राजिशा की विजयन को दूसरी मुख्य अभिनेत्री के रूप में घोषित किया गया। मार्च में सिमरन ने अपने बैठने के शेड्यूल की टकराव के कारण इस परियोजना को छोड़ दिया कि इसके बजाय अभिनेत्री लैला ने उसी महीने इस परियोजना पर हस्ताक्षर किए कि सोलह साल की ब्रेक के बाद वह सिनेमा उद्योग में वापसी कर रही है। फिर पहले दिन की शूटिंग 26 अप्रैल 2021 को शुरू की गई। उन्नीस महामारी की दूसरी लहर के कारण चेन्नई में दो दिन की शूटिंग के बाद 29 अप्रैल 2021 को शूटिंग रोक दी गई। शूटिंग 9 जनवरी 2022 को फिर से शुरू। निर्माताओं ने 2 अक्टूबर का सेट बनाया। इस बीच सेट पर फिल्म की प्रमुख हिस्से को शूट करने की योजना बनाई। राशि खन्ना 5 फरवरी 2022 की सेट पर शामिल होगी और दूसरा शेड्यूल 19 मार्च 2022 को शुरू होगा। उनके हिस्से को 12 दिनों तक चेन्नई, मुंबई और मैसूर में फिल्माया गया। चंकी पांडे की आधिकारिक हिस्सों संसद की भवन की अजरबैजान और जॉर्जिया में फिल्माई गई थी। अब तक की निर्माताओं ने सेट के लिए चार करोड़ से अधिक खर्च किए हैं। सरदार को 21 अक्टूबर 2022 को दिवाली की पूर्व संध्या पर शिव कार्तिकेयन के राजकुमार के साथ रिलीज किया गया था, जिसकी आधिकारिक घोषणा कार्तिक के जन्मदिन पर की गई थी। तमिलनाडु के क्षेत्र के लिए फिल्म की वितरण अधिकार रेड की जायंट मूवीज के द्वारा हासिल किए गए थे। तेलुगु कर्नाटक क्षेत्र के वितरण अधिकार एवी मीडिया की कंसल्टेंट्स के द्वारा हासिल किए गए। फिल्म की नाटक पक्षधर स्ट्रीमिंग अधिकार आहा के द्वारा खरीदे गए थे। फिल्म की सैटेलाइट अधिकार शूटिंग से पहले ही तेलंगाना के टीवी को बेचे गए थे। 18 नवंबर 2022 को स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म पर फिल्म का डिजिटल प्रीमियर हुआ। सरदार को आलोचकों से अत्यधिक की सकारात्मक समीक्षा मिली। द इंडियन एक्सप्रेस की शोभा गुप्ता ने द इंडियन एक्सप्रेस की किरुभाकर की पुरुषोत्तम ने पैंतीस पाँच की स्टार दिए और लिखा कि हालांकि जिस गति से फिल्म में चीज़ें आगे बढ़ती है, आप उन कमियों को भूल जाते हैं और माफ़ कर देती हैं। पिंकविला की तन्मय शर्मा ने फिल्म की रेटिंग पैंतीस पाँच दी और लिखा, कुल मिलाकर कि सरदार निश्चित के रूप से इस त्यौहार सीजन में हिट है और कुछ ऐसा जिसे हर दर्शकों बड़े पर्दे पर देखना पसंद करेगा। सिनेमा एक्सप्रेस की अविनाश रामचंद्रन ने पाँच में से पैंतीस स्टार रेटिंग दी और लिखा कि हमें एक प्रकार की फ्रेंचाइजी का वादा करने का मिथ्रन की प्रवृत्ति ज्ञात है और सरदार के साथ उन्होंने निश्चित के रूप से उस वादे को पूरा करने की क्षमता वाली एक फिल्म दी है। एम इस फिल्म को पैंतीस रेटिंग दी और लिखा, सरदार एक की सॉलिड जासूसी फिल्म है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं कुछ कम नहीं। फर्स्ट पोस्ट की प्रियंका सुंदर फिल्म को पाँच में से तीन रेटिंग दी और लिखा, एक जासूसी फिल्म अगर वर्तमान में सेट है तो उसे स्टाइलिश, शार्प और स्किल होना चाहिए। चूंकि सरदार आंशिक रूप से अस्सी के दशक पर आधारित है, इसलिए फिल्म में सटन अधिक क्रूर है और शारीरिक के रूप से अतरंग। द हिंदू के श्रीवास्तव एस ने लिखा कि कार्ति का इस सामान्य और संदेश भारी थ्रिलर में मनोरंजक की इंडिया टुडे के जानने के ने पाँच में से पच्चीस स्टार की रेटिंग दी और इसे एक मजबूत मूल विचार के साथ एक ठोस फिल्म कहा। यह वह कुछ चूक के साथ फिल्म देखने की लायक बनती है। बिहाइंड वुड्स के लिए एक आलोचक फिल्म को पाँच में से तीन रेटिंग दी और लिखा कि कार्ति ने एक और हिट फिल्म के साथ साबित कर दिया कि वह बॉक्स ऑफिस पर एक भरोसेमंद स्टार है जो आपके त्यौहार के जंत्र को पूरा कर देगा। द न्यूज मिनट की सौम्या राजेंद्रा ने पंद्रह पाँच स्टार की रेटिंग दी और लिखा, फिल्म समय अवधि में चल रही है, एक देश से दूसरे देश में स्थानांतरित होती है और हमारे दिमाग में जानकारी के लिए ही जानकारी के डालने की अपनी महत्वाकांक्षा से कभी नहीं थकी थी। 27 अक्टूबर 2022 को आयोजित फिल्म की सफलता बैठक में प्रोडक्शन हाउस की द्वारा ही फिल्म के सीक्वल की आधिकारिक की घोषणा की गई। इसे अस्थायी के रूप से सरदार ने नाम दिया था कि कार्तिक के लिए ही एक दूसरे की द की एक की और कार्तिक की जन्म कार्तिक शिव कुमार का जन्म 25 मई उन्नीस सौ सतहत्तर को मद्रास, अब चेन्नई, तमिलनाडु की भारत में हुआ था। उन्होंने अपनी प्रारंभिक और माध्यमिक स्कूल शिक्षा सेंट के बाला भवन और सेंट बेंडे की Anglo Indian higher secondary school Chennai से पूरी की। उन्होंने क्रिसेंट इंजीनियरिंग कॉलेज चेन्नई की मैकेनिकल इंजीनियरिंग में स्नातक की डिग्री प्राप्त की स्नातक की। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं साउथ की सुपरस्टार कार्ति की करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है सरदार। तो दोस्तों, अगर आप भी कार्ति की फ़ैन हो और अगर आप sardar movie को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को budget and box office collection को जानना चाहते हो तो इस video में अंत तक जरूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। सर, सर, सरदार अनुवादित की चीख 2022 की भारतीय तमिल भाषा की जासूसी एक्शन थ्रिलर फिल्म है जो पी एस की मिथ्रान के द्वारा लिखित और निर्देशित है। आर एस की लक्ष्मण कुमार के द्वारा उनकी प्रोडक्शन बैनर की प्रिंस पिक्चर्स के तहत निर्मित है। फिल्म में कार्ति दोहरी भूमिका में साथ ही राशि खन्ना, राजिशा विजयन, चंकी पांडे, लैला तृतीय की मुनि संकात, अविनाश योगी सेतु और बालाजी की शक्तिवेल भी प्रमुख की भूमिका में हैं। संगीत जीवी प्रकाश कुमार की द्वारा रचा गया था। छायांकन जार्सी की विलियम्स की द्वारा किया गया था और रूबिन की द्वारा निष्पादन किया गया था। यह फिल्म हिंदी फिल्म अभिनेता चंकी पांडे की पहली फिल्म और लैला की तमिल सिनेमा में वापसी का प्रस्ताव है।
और मुख्य फोटोग्राफी अप्रैल 2021 में शुरू हुई और चेन्नई, मुंबई, मैसूर की अजरबैजान और जॉर्जिया की स्थानों में सरदार को दिवाली सप्ताह से पहले ही 21 अक्टूबर 2022 को नाटकीय रूप से रिलीज़ किया गया था, जिसे समीक्षकों और दर्शकों की अत्यधिक सकारात्मक समीक्षा मिली और समीक्षाओं और व्यावसायिक रूप से सफल रही। सरदार ने दुनिया भर में 10 से तीन पचास करोड़ यूएस की तेरह मिलियन से अधिक की कमाई की। यह 2022 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली तमिल फ़िल्मों से एक है। फ़िल्म को मुख्य कलाकारों के साथ एक सीक्वल की विकसित किया जा रहा है। इंस्पेक्टर विजय प्रकाश अपनी ही प्रतिष्ठा बनाने के लिए जुनूनी है, जो उनके फरार पिता की चंद्रा बोस रा के पूर्व जासूस, जिन्हें बत्तीस साल पहले ही राष्ट्रीय गच्छार करार दिया गया था, के कारण धूमिल हो गई थी, जिसकी परिणामस्वरूप विजय को छोड़कर उनके पूरे परिवार ने शर्म के कारण आत्महत्या कर ली। अपमान एक ही उदार पुलिस की अधिकारी की पवाडासामी को लुभाने की बहुत कोशिश करता है। शालिनी शालिनी अदालत में सामाजिक कार्यकर्ता समीरा थॉमस का प्रतिनिधित्व करती है, जो पूर्व एनएसए की एक निजी जल पैकेजिंग कंपनी के द्वारा संचालित की परियोजना वन की इंडिया वन पाइपलाइन के खिलाफ याचिका दायर कर रही है। अधिकारी महाराज राठौर इस परियोजना से पूरे भारत में पीने योग्य पानी की आपूर्ति को एकीकृत और नियंत्रित करने की उम्मीद है। अदालत ने उनकी याचिका स्वीकार करने से इनकार कर दिया, जबकि समीरा को व्हील चेयर पर बैठे विक्टर के विक्टर से मिलने का मौका मिलता है, जो उसकी उद्देश्य को साझा करता है। समीरा राजाजी भवन में एक विरोध प्रदर्शन का आयोजन करती है, जबकि विजय को पता चलता है कि उन्नीस सौ अस्सी की दशक की रा एजेंटों के बारे में जानकारी वाली एक उच्च की वर्गीकृत फ़ाइल राजाजी भवन से चोरी हो गई। यह सोचते हुए कि समीरा ने फ़ाइल को चुरा ली है, विजय उसके घर जाता है और पिता के उसका बेटा तिमोथी उर्फ़ टिमी अकेले बेकरी से ऑर्डर ले रहा है। विजय टिमी को समीरा को ढूँढने के लिए जाता है, जिसका पता बेकरी में पता चलता है कि लेकिन उसे पता चलता है कि उसे गुमराह किया गया था, क्योंकि समीरा ने अपनी स्मार्ट वॉच बेकरी को कूड़ेदान में फेंक दी थी। विजय समीरा की परिचित डा की कुप्पुसामी से मिलता है, जिससे उसे पता चलता है कि समीरा गलत इरादे नहीं पाल रही थी और टिमी को सारकॉइडोसिस का पता चला है कि पुलिस को समीरा की लाश मिली और उसकी मौत को आत्महत्या माना गया और फ़ाइल चुराने के लिए उसे राष्ट्रीय गद्दार घोषित किया गया और संदेह है कि उसने इसे बेच दिया है। विजय पर इस विश्वास करने से इनकार कर देता है और अपनी जांच जारी रखते है और मानता है कि समीरा का अपहरण कर लिया गया था और उसे क्लोरीनीकरण टैंक में डुबो की दिया गया था, क्योंकि उसने सरदार के बारे में बताने से इनकार कर दिया था। विजय टीमी को एक पत्र पोस्ट करने में मदद करता है और समीरा की लैपटॉप तक पहुंचता है, जिसमें उसका एक video मिलता है, जिसमें वह समझाती है कि निजी कंपनियों के द्वारा बेचे जाने वाले प्लास्टिक की बोतलों में पानी सूरज की रोशनी के संपर्क में आने के कारण जहरीला पानी पैदा करता है और वन इंडिया पन पाइपलाइन के पीछे का इरादा अधिकारी की स्थापित करना है। भारत में जल आपूर्ति। विजय और शालिनी को पता चलता है कि समीरा को अगले ही दिन एक रेलवे प्लेटफॉर्म पर एजेंट की करामपामपुची से मिलना है, जिसने उसे राजाजी भवन में गुप्त स्थान के बारे में बताया और उसे वहां तक पहुंचने के लिए एक चाबी दी थी। वे मंच पर जाती है और एजेंट को ढूंढते हैं जो स्थिति की गलत व्याख्या करके भागने की कोशिश करता है, लेकिन विजय उसका पीछा करता है। हालांकि एक ही अज्ञात व्यक्ति अंत उसे एक दुर्घटना में मार डालता है। विजय अपना सामान सुरक्षित करते हैं और एक ही पता ढूंढता है कि जिस पर टीमी ने अपनी मृत्यु से पहले समीरा की निर्देशानुसार के पत्र पोस्ट किया था। यह पत्र बांग्लादेश की चटगांव की जेल में पहुंचता है, जहां एक ही रहस्यमय बुजुर्ग व्यक्ति को खो रहा गया है, जिसे बत्तीस साल पहले ही बांग्लादेश के तट रक्षक ने बंदी बना लिया था और उसकी पहचान।